कवर करने वाले हैं। हमने ऑलरेडी यहाँ पे छह लेक्चर Permutation Combination के कंप्लीट कर लिए हैं। I hope सारे बच्चे यहाँ पे ऑन ट्रैक हैं, लेकिन आपने अगर मिस आउट कर दिया है तो टेंशन लेने की बात नहीं, आपको यहाँ पे सब कुछ बहुत वेल डिफाइंड मैनर में ऑलरेडी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। मेक श्योर कि आप यहाँ पे अपना बैकलॉग जो है जल्द से जल्द खत्म करें और लाइव लेक्चर्स यहाँ पर जो है अटेंड करना स्टार्ट करें, क्योंकि ये जो बैकलॉग का प्रेशर होता है ये कई सारे बच्चों को जो है डुबा देता है। आगे चल के उनको ऐसा लगता है कि अब तो ये आई I T JEE का जो तैयारी है ये तो हमारे बस का ही नहीं है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप उनमें से एक ना रहें, ठीक है। आज का हमारा यहाँ पर जो डिस्कशन होने वाला है बहुत ही अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि ये दोनों ही टॉपिक्स बच्चों को बहुत परेशान करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर आपने इन फंडों को एक बार अगर पकड़ लिया तो इससे बनने वाले जो जो यहाँ पे अमेजिंग क्वेश्चंस होते हैं, आज हम यहाँ पे इक्वेशन सॉल्विंग भी देखने वाले हैं, ठीक है। सो बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस बनते हैं यहाँ पे इन दोनों टॉपिक्स के ऊपर, जहां पर आपको एग्जैक्ट नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स कभी सिलेक्ट करने के लिए दिए जाते हैं और आपको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों टॉपिक्स में अलग अलग आपको इसलिए पढ़ा रहा हूं। देखो, selection and distribution, selection and distribution दोनों अलग अलग चीजें हैं। आपको क्वेश्चन पढ़ के समझ में आना चाहिए कि कौन से टॉपिक का कौन सा क्वेश्चन है, तभी आप यहाँ पे जो है उसको करेक्टली आंसर कर पाओगे, ठीक है। तो जैसे मैं आपको यहाँ पे अपने प्रैक्टिस सेशंस, डीपीपी सेशंस में भी रेगुलरली गाइड कर रहा हूं, आपको Permutation Combination अगर स्ट्रॉन्ग करना है then आपका यहाँ पे जो नॉलेज है वो तो अच्छा होना ही चाहिए, टू the point होना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा एप्टीट्यूड लेवल भी अच्छा होना चाहिए। लेकिन एप्टीट्यूड is anyways secondary, पहले तो नॉलेज अच्छे तरीके से होना चाहिए। And for that I would recommend कि हम यहाँ पे जो भी एग्जाम्पल्स कर रहे हैं, ठीक है, आप तो उनको जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से इन फ्लो अच्छे तरीके से याद रखो, ठीक है, कि यार ये पर्टिकुलर फंडा बताने के लिए सर ने एप्पल्स एंड मैंगोज वाला यहाँ पर जो है एग्जाम्पल लिया था, है ना, या फिर आ, सर ने डिवाइजर्स का कंसेप्ट पढ़ाने के लिए इस पर्टिकुलर नंबर के डिवाइजर्स के थ्रू हमको यहाँ पर जो है आंसर निकालना सिखाया था, ठीक है। आप अगर उस हद तक भी जाके अगर यहाँ पे चीज़ें याद रखने की कोशिश करोगे तो ज़्यादा फायदा मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर अलग से देखो फॉर्मुलेज तो होते नहीं है, लेकिन कंसेप्ट यहाँ पे काफ़ी अलग अलग तरीके से अप्लाई होते हैं, ठीक है। तो make sure that you are catching everything and retaining those things also, ठीक है। ऑलराइट, चलो, अगर आप बच्चे यहाँ पर नए हैं, आपको लग रहा है कि यार ये क्या चल रहा है, डायरेक्टली यहाँ पे लेक्चर नंबर सेवन आ गया है, है ना। अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप यहाँ पे हो सकता है नए हैं और आपको अगर पता नहीं कि मैं कौन हूं तो I am Sameer Chincholikar, I have done my BTech and MTech from IIT Roorkee and I have been teaching and mentoring students for a lot of time now, specially on Unacademy JEE channel. मुझे पढ़ा के बहुत खुशी मिल रही है क्योंकि हमने ये जो रिवॉल्यूशन स्टार्ट किया है हैशटैग jee live daily जिसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, uh, वो uh, कमाल का रहा। यहाँ पर पिछले एक साल के अंदर हमने इतने सारे बच्चों uh, को पढ़ाया है। यहाँ पर हमारे साथ में ऑलरेडी चौदह लाख पंद्रह लाख बच्चे कनेक्टेड हैं और रेगुलर बेसिस पे यहाँ पर आके पढ़ाई कर रहे हैं। आप भी उनमें से एक बन सकते हैं। अगर आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो Unacademy JEE चैनल को सब्सक्राइब अभी के अभी करो। और यहाँ पर आपके सामने जो टीम नजर आ रही है बच्चों, ये JEE के लिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की है ना, बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है। आप इन सभी एजुकेटर्स की अगर हेल्प लेंगे तो आपको यहाँ पे तीनों सब्जेक्ट्स अच्छे से रेडी करते आएंगे और आपको अपने JEE में डेफिनेटली बहुत अच्छा परफॉर्म करते आएगा। हमारी अमेजिंग टीम के साथ में कनेक्टेड रहने के लिए आप यहाँ पर Unacademy JEE का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर रेगुलर बेसिस पे हम अपडेट शेयर करते हैं आपके साथ में। और साथ ही साथ आप इस लिंक को शायद जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं, आपने अगर अभी भी इसको जो है ओपन करके नहीं देखा है, please do it. Live daily dot M E slash JEE अगर आप टाइप करते हो तो अपने मोबाइल में आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा, जहां पर आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के class 11th एंड 12th के जितने भी टॉपिक्स हैं सभी के वीडियो लेक्चर्स के साथ साथ ये कौन सी वीडियो लेक्चर्स है, जैसे कि यहाँ पर हमारा जो लाइव सेशन हो रहा है ये जो अल्टीमेटली रिकॉर्ड हो जाता है उनको हमने एक अच्छे तरीके से अरेंज करके आपको दे दिया है ताकि आप यहाँ पे अपना बैकलॉग हो, रिविजन हो, चाहे यहाँ पे फर्स्ट टाइम पढ़ाई हो, सभी कुछ यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। आपके सहूलियत के लिए उसी के साथ में हमने यहाँ पे आपको पीडीएफ नोट्स भी डाउनलोड करने के लिए दे दिए हैं। तो अब आपके पास में रिसोर्सेज की कमी नहीं है, आपके पास में यहाँ पे अबंडेंट रिसोर्सेस हैं जिनको यूज करके आप यहाँ पे जो है अपनी पढ़ाई आगे कंटिन्यू कर सकते हो। Make sure that you are using it wisely. लेकिन आपको अगर रिसोर्सेज अभी और चाहिए then, uh, the next step is definitely Unacademy subscription, जहां पर हम सारे एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं, इंटरेक्टिव एनवायरनमेंट में पढ़ाते हैं और काफी मजा आता है वहां पर पढ़ा के, क्योंकि वहां पर हम थोड़ा और ज्यादा टाइम स्पेंड कर पाते हैं बच्चों के साथ में। तो वहां पे चाहे आपके, uh, डीपीपी डिस्कशंस हो या फिर आपके, uh, डाउट क्लियरिंग सेशंस हो, है ना, काफी अच्छा लगता है वहां पर बच्चों के साथ में इंटरेक्ट करके। साथ ही साथ बच्चे भी एक कॉन्फिडेंट, uh, जो है एनवायरनमेंट में वहां पर आगे बढ़ते हैं, तो उनका भी यहाँ पर जो है प्रिपरेशन अच्छा चलता है। मेक श्योर कि आप अगर यहाँ पे एक स्टेप आगे लेना चाहते हैं, है ना, अपने JEE की तैयारी में, तो Unacademy सब्सक्रिप्शन को आपने एक बार जरूर सोचना चाहिए। यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि हमारे साथ साथ इंडिया के और भी टॉप एजुकेटर्स हैं, आप उनकी भी हेल्प ले सकते हो अपनी JEE की तैयारी को आगे बढ़ाने के लिए। So that is the main idea of Unacademy subscription कि यार यहाँ पे सब कुछ है, यहाँ पर इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हैं, आप किसी की भी मदद ले सकते हो। यहाँ पर टेस्ट सीरीज है, यहाँ पर डाउट क्लियरिंग सेशन है, यहाँ पर, अ, लाइव एंड इंटरेक्टिव क्लासेस हैं, पोल लीडर बोर्ड जैसे फीचर्स हैं, मतलब यहाँ पर आपको जो भी चाहिए होगा, जो नहीं भी चाहिए होगा वो भी सब यहाँ पर आपको मिल जाता है, है ना, क्योंकि जो नहीं चाहिए होता है वो तो देख के पता चलता है ना कि हाँ ये भी ऐसा कुछ हो सकता था, ठीक है। सो वो भी यहाँ पर बच्चों को मिलता है। अलग-अलग तरह के एजुकेटर्स यहाँ पर अलग-अलग टाइप के कोर्सेज लॉन्च करते हैं और बहुत सारे बच्चों को यहाँ पर, अ, उनसे फायदा मिलता है, ठीक है। सो मेक श्योर, अ, कि आप यहाँ पर जो है इसको एक बार एक्सप्लोर जरूर करें, अ, और अगर आप ज्वाइन करेंगे तो, अ, you can definitely use Sameer live, ताकि आपका यहाँ पर 10% जो है प्राइस कम हो जाए। And these are your prices for 1 year and 2 year, ठीक है। एक साल दो साल के बच्चों अगर आपकी पढ़ाई बची है then I guess this is the best plan that you can take for your studies, uh, of JEE, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन यहाँ पर। इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन, uh, लेटर हाफ में कर लेंगे, लेकिन आज के यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट करने में मुझे बहुत इंटरेस्ट है क्योंकि इससे रिलेटेड हम और भी क्वेश्चंस हमारे डीपीपी सेशंस में करना चाहते हैं, ठीक है। आपने यहाँ पे नोटिस किया होगा कि कल के सेशन में, uh, मैंने यहाँ पे डीपीपी सेशन लिया था आपका, है ना, सेम टाइम पे लिया था, एंड आज मैंने यहाँ पे आपका jee live daily का सेशन लिया है ताकि हम थोड़ा सा यहाँ पे थ्योरेटिकली अपने आप को थोड़ा सा और इंप्रूव करें और फिर नेक्स्ट क्लास में यहाँ पे फिर से हम, अ, डीपीपी सेशन में, अ, इ-, इ-, इन्हीं कंसेप्ट्स के ऊपर और बेहतर क्वेश्चन भी, अ, जो है प्रैक्टिस कर पाएंगे, ठीक है। तो रेडी है सारे बच्चे ऑलरेडी? यस, है ना। तो यहाँ पर आपका जो सबसे पहला, अ, मेन आइडिया होगा यहाँ पर कि हम selection of exact number of objects कैसे करते हैं, ठीक है। तो आधे बच्चे तो सोचेंगे सर ये टॉपिक तो सर कितना, अ, जो है चिंदी टॉपिक है, क्योंकि ये तो हम बहुत आराम से कर लेंगे। हमारे पास में यहाँ पे 10, अ, लड़के हैं, उनमें से हमको 5 लड़कों की टीम बनानी है, सो टेन सी फाइव एग्जैक्टली 5 बच्चे सिलेक्ट होंगे सर, टेंशन मत लो, है ना। कितने बच्चे ये सोच रहे हैं यहाँ पे कि सर ये, ये अलग से टॉपिक पढ़ाने की जरूरत क्या है, सिलेक्शन जो हमने यहाँ पे एनसीआर सीखा है वही तो है, आप यही तो बोल रहे हो selection of exact number of objects. वहां पर भी आपने बोला था selection of R objects out of N available डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो जो हमने वहां पे एनसीआर की डेफिनेशन पढ़ी थी, हाँ मैं मानता हूं उसके अंदर भी हमने एग्जैक्टली आर ऑब्जेक्ट्स का ही सिलेक्शन किया था, लेकिन वहां पे जो अवेलेबिलिटी थी हमारे पास में, जो हमारे पास में सिलेक्शन के लिए लॉट अवेलेबल होता है, उसमें सारी की सारी चीजें डिस्टिंक्ट होती हैं, ठीक है। आज का ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है, ये जो पर्टिकुलर सब टॉपिक है, ठीक है, <laughs> ये जो पर्टिकुलर सब टॉपिक है, उस, उसके अंदर हम यहाँ पर देखने वाले हैं इस तरह के सवाल जहां पर हमारे पास में ऑब्जेक्ट जो हैं डिस्टिंक्ट एंटायरली नहीं है, है ना, उसके अंदर लाइक ऑब्जेक्ट्स भी हमारे पास में आ रहे हैं, तो आपको रिलेट करते आएगा। इसलिए एक बहुत ही ऐसे सवाल के साथ में डिस्कशन स्टार्ट कर रहे हैं जो हमने लास्ट लेक्चर में भी इस्तेमाल किया था, एप्पल मैंगोज बनानाज, ठीक है। एप्पल मैंगोज बनानाज आपको याद होगा, डिवाइजर, डिवाइजर वाला जो हमारा एप्लीकेशन बेस्ड, अ, यहाँ पे कंसेप्ट डेवलप होता है, उसको भी हमने इस तरह के एग्जांपल से ही स्टार्ट किया था। अगर किसी ने मिस किया तो पीछे जाके एक बार देख सकता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से हमने उसको यहाँ पे समझा था। बिल्कुल, अ, ये वाला फंडा भी हम इस सिंपल से क्वेश्चन के थ्रू, अ, डेवलप कर लेंगे ताकि आगे आने वाले क्वेश्चंस में हमें दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आएगी, ठीक है। Find the number of ways of selecting exactly four fruits, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे टॉपिक ही क्या है, selection of exact number of objects, ठीक है। सिलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स तो करना है लेकिन एग्जैक्ट नंबर। अब ये अलग टॉपिक क्यों है, क्योंकि, और इसको अलग से मेंशन क्यों किया गया है, क्योंकि लास्ट लेक्चर में हमने किया था selection of at least one, selection of at least one वो हमने ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम एग्जैक्ट नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स का सिलेक्शन वाले क्वेश्चन, अ, देखने वाले हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन में ऑब्वियसली दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर आपको एग्जैक्टली चार फ्रूट्स सिलेक्ट करने हैं। कितने करने हैं? एग्जैक्टली चार फ्रूट्स सिलेक्ट करने हैं यहाँ पर। लेकिन हमारे पास में टोटल फ्रूट्स कितने हैं? हमारे पास में यहाँ पे टोटल पंद्रह फ्रूट्स हैं। तो यहाँ पे सबसे बड़ी गलती, सबसे मेजर ब्लंडर क्या हो सकता है कि बच्चे यहाँ पर बोले कि सर इसका आंसर आएगा फिफ्टीन सी फोर। अगर आपको लग रहा है कि इसका आंसर फिफ्टीन सी फोर आएगा तो वही यहाँ पे सबसे बड़ा ब्लंडर होना चाहिए। Priya, very good try, very good try Priya, लेकिन, अ, वो भी यहाँ पर करना आई गेस, अ, सही नहीं होगा, है ना। लेट अस सी कि यहाँ पर हमारा आंसर कैसे निकल कर आएगा, ठीक है। So Priya is trying to do something जो हमने कल डीपीपी सेशन में यहाँ पे सीखा है, ठीक है। अ, she is trying to actually, uh, uh, nullify, वो जो हमने आइडिया पढ़ा था कि यहाँ पे इंटरनल अरेंजमेंट्स को नलीफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, तो उतने फैक्टोरियल से डिवाइड कर देते हैं। नहीं, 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 यहाँ पर मेन प्रॉब्लम यही है कि हम अगर पीएनसी में खुद से कंसेप्ट डेवलप करने की कोशिश करेंगे तो पक्के से कुछ तो रैंडम आंसर निकल के आएंगे हमारे, ठीक है। सो, अ, करते हैं यहाँ पे इसका जो है डिस्कशन स्टार्ट करते हैं जल्दी से। ध्यान से सुना सारे बच्चे, यहाँ पर इसका सॉल्यूशन कैसे निकल कर आता है। यहाँ पर सॉल्यूशन निकल कर आता है मेहनत से, लिटरली। मतलब यहाँ पर हम डायरेक्टली, क्योंकि फिफ्टीन सी फोर तो कर नहीं सकते, फिफ्टीन सी फोर में कब कर सकता था, जब मेरे पास फिफ्टीन के फिफ्टीन डिस्टिंक्ट फ्रूट्स होते तो। लेकिन यहाँ पे ये छह एक जैसे हैं, ये पांच एक जैसे हैं और ये चार एक जैसे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली एनसीआर तो करने से रहा, अगर ये डायरेक्टली एनसीआर से हो रहा होता तो ये मैं लेक्चर नंबर टू में ही करा चुका होता क्वेश्चन, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पे जब यहाँ पे प्रॉब्लम है, है ना, यहाँ पे जो प्रॉब्लम है उसको यहाँ पे हम रेक्टिफाई इस तरीके से करेंगे कि हम बोलेंगे अच्छा ठीक है, हम इसको प्रैक्टिकली सोचते हैं। हमारे पास में एक बास्केट है जिसके अंदर मेरे पास छह एप्पल्स रखे हुए हैं, ठीक है। बिल्कुल प्रैक्टिकली सोचो, आपको आंसर निकालते अपने आप आ जाएगा, ठीक है। पीएनसी में एटलीस्ट ये अच्छी बात होती है कि काफी यहां पर जो है प्रैक्टिकल सिनेरियो सोच के हमें हेल्प मिलती है, ठीक है। तो हमारे पास में छह एप्पल्स हैं, हमारे पास में पांच मैंगोज हैं और हमारे पास में चार बनानाज हैं।
तो मैं कह रहा हूं कि अगर आप लिटरली यहां पे चार फ्रूट्स उठाने की कोशिश करोगे तो आपके दिमाग में क्या आएगा? आपके दिमाग में यह आएगा कि मैं सारे के सारे सेम फ्रूट्स उठा लेता हूं, मैं क्यों टेंशन लूं यहाँ पे सोचने की कि मैं कौन सा, अ, अ, फ्रूट उठाऊं, कौन से फ्रूट के कितने, अ, जो है, अ, पीसेस उठाऊं, ये सब नहीं सोचना है। मैं तो सारे के सारे मैंगोज उठाऊंगा, मुझे तो मैंगोज पसंद है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको कोई भी फ्रूट उठाने की परमिशन है और आपको मैंगो ही पसंद है तो आप क्या करोगे, चारों के चारों मैंगो उठा लोगे, या फिर आपको अगर बनाना पसंद है तो आप चारों चारों बनाना उठा लोगे, ठीक है, ऑलराइट। लेकिन आपको अगर मल्टीपल फ्रूट्स इसमें से पसंद है तो आप क्या कर सकते हो, आप ये भी कर सकते हो कि आप दो मैंगोज दो बनाना उठा लो, या फिर आप ये भी कर सकते हो कि मैं दो बनानाज ले लेता हूं और एक एप्पल और एक मैंगो ले लेता हूं। तो ये जो आप सारी चीजें सोच रहे हो ना, इसी चीज को हम क्या कर सकते हैं, केसेस के फॉर्मेट में लिख सकते हैं और वहां से हमारा आंसर यहां पे जनरेट होना स्टार्ट होता है, ठीक है, ऑलराइट। तो इसका आंसर बहुत छोटा निकल कर आने वाला है, इसका आंसर बहुत छोटा निकल कर आने वाला है। यहां पर अभी बच्चे लाइव चैट में काफी बड़े-बड़े आंसर मुझे बता रहे हैं, ठीक है। चलो तो यहां पर देखते हैं कि आपका आंसर सिलेक्शन का कैसे निकल कर आएगा, ठीक है। तो आपका सबसे पहला केस क्या हो सकता है, प्रैक्टिकली सोच के देखना। सबसे पहला केस होगा कि हम यहां पे ऑल सेम फ्रूट्स सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, ऑल सेम। मेरे को ज्यादा सोचना नहीं है, मेरे को तो सारे सारे एक जैसे फ्रूट्स का ही सिलेक्शन करना है। कितने तरीके से कर सकता हूं? तीन तरीके से ही कर सकता हूं। या तो मैं सारे के सारे एप्पल्स लेने की सोचूंगा, सारे के सारे मतलब जितने अलाउड है, है ना, मुझे चार, चार फ्रूट्स उठाना अलाउड है, ठीक है। और मैं अगर सारे के सारे सेम उठाना चाहता हूं तो मैं क्या बोलूंगा, या तो मैं सारे के सारे, अ, मतलब चारों के चारों एप्पल्स ले सकता हूं, या फिर चारों के चारों मैंगोस ले सकता हूं, या फिर मैं चारों के चारों बनानास ले सकता हूं, ठीक है। तो ये मैं रिप्रेजेंट कैसे करूंगा मैथमेटिकली, यहां पर मैं इसको लिखूंगा थ्री सी वन की मदद से, ठीक है, क्योंकि यहां पर अब मैं ये जो लिख रहा हूं थ्री सी वन, यहां पे अब आप कंफ्यूज मत होना कि सर यहां पर ये तो अब लाइक ऑब्जेक्ट्स वाले सिनेरियो में आपने एनसीआर क्यों यूज कर लिया, क्योंकि मैं यहां पे जब थ्री लिख रहा हूं तो मैं यहां पे टाइप का डिस्कशन कर रहा हूं। हमारे पास में कितने टाइप के फ्रूट्स हैं, हमारे पास में तीन टाइप के फ्रूट्स हैं। पकड़ में आ रही बात? हमारे पास में कितने टाइप के फ्रूट्स हैं, हमारे पास में तीन टाइप के फ्रूट्स हैं। यश ने यहाँ पे फाइनली जो है करेक्ट आंसर दिया है, यस यश बहुत बढ़िया, पंद्रह आंसर है इसका, ठीक है, ऑलराइट। तो हमारे पास में क्या तीन टाइप के फ्रूट्स हैं? क्या तीन टाइप के फ्रूट्स अगर मैं बोल रहा हूं मतलब यहाँ पे तीनों डिस्टिंक्ट है कि नहीं है? हाँ, एप्पल, मैंगो और बनाना तीनों डिस्टिंक्ट हमारे पास में कैटेगरी ऑफ फ्रूट्स हैं। तो क्या मैं डिस्टिंक्ट कैटेगरी ऑफ फ्रूट्स में एनसीआर अप्लाई कर सकता हूं? यस, मैं डिस्टिंक्ट कैटेगरी ऑफ फ्रूट्स में एनसीआर अप्लाई कर सकता हूं। तो यहां पर ये जो थ्री है वो क्या है, ये कितने अलग-अलग टाइप के मेरे पास में फ्रूट्स अवेलेबल हैं वो नंबर है। और सी वन क्यों लिखा है, क्योंकि यहां पर मैं उनमें से कोई एक टाइप सिलेक्ट कर रहा हूं। अभी मैंने फ्रूट्स तो सिलेक्ट करना स्टार्ट ही नहीं किया है, ये जो चल रहा है ये मेरे दिमाग में चल रहा है, ये जो थ्री सी वन चल रहा है मेरे दिमाग में चल रहा है, ठीक है, कि मेरे पास में तीन टाइप के फ्रूट है, उसमें से कोई एक टाइप में अपने दिमाग में सोच रहा हूं कि यहां पर मैं कौन से वाले फ्रूट्स अब उठाऊंगा, ठीक है। लेकिन एक बार मेरे दिमाग में वो टाइप आ जाता है तो क्या करना है वो यहां पे हमने पहले से लिखा हुआ है।
जैसे मेरे दिमाग में, मेरे दिमाग में वो एक पर्टिकुलर टाइप आ गया, मैं यहाँ पे सारे के सारे उन्हीं फ्रूट्स का सिलेक्शन कर लूंगा, मेरा यहाँ पे क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। ठीक है, मुझे चार फ्रूट सिलेक्ट करने थे, यहां पर मैंने एक ही टाइप के चारों फ्रूट्स सिलेक्ट करने का एक्सप्रेशन यहां पे लिख दिया। ठीक है, ऑलराइट, आई होप सारे बच्चों को यहाँ पे थ्री सी वन का आइडिया क्लियर हुआ है। नहीं हुआ है तो एक और यहाँ पे जो है सेकंड केस देखो। दूसरा आपका यहाँ पे सिलेक्शन कैसे हो सकता है? दूसरा आपका सिलेक्शन इस तरीके से हो सकता है कि हम बोलेंगे कि अच्छा ठीक है, सारे के सारे सेम नहीं लेते हैं ना, बोर हो जाएंगे फ्रूट खाते खाते, ऐसा करते हैं तीन सेम ले लेते हैं और एक डिफरेंट ले लेते हैं यार, थोड़ा सा है ना, थोड़ा सा ऐसा फ्रेश फील होगा, है ना, एकदम से दूसरा फ्रूट खा के अच्छा लगेगा। तो ऐसा करते हैं ये, ये हम पिक कर लेते हैं, तीन एक जैसे पिक कर लेते हैं और एक अलग पिक कर लेंगे, बाद में खाएंगे आराम से। ठीक है, तो अब इस चीज को मैं कैसे लिख सकता हूं, ये भी एक करेक्ट सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर भी मैं चार फ्रूट्स ही सिलेक्ट कर रहा हूं। ऑलराइट, तो अब यहां पे मुझे समझ में आ रहा है कि मुझे बेसिकली इसका मतलब जो फाइनल मेरे हाथ में चार फ्रूट्स होंगे उनमें दो टाइप नजर आएंगे मुझे यहां पे। ठीक है, चलो, लेकिन यहां पे पहले मैं इसके डिस्कशन करता हूं कि भाई मुझे यहां पे तीन फ्रूट्स एक जैसे उठाने हैं, कोई से तो एक टाइप के, तो मेरे पास में अभी टाइप कितने नजर आ रहे हैं मुझे, मेरे पास में यहां पे टाइप नजर आ रहे हैं तीन, है ना, तीन में से कोई तो एक ऐसा टाइप होगा ना जिसके मैं तीन पीसेस उठाना चाहता हूं। ठीक है, वो चीज मैं यहां पे लिख रहा हूं थ्री सी वन से। क्या ये पॉइंट पकड़ में आ रहा है सारे बच्चों को? ठीक है, मैं थ्री सी वन से क्या लिख रहा हूं यहां पे कि मैं इनमें से कौन सा वो फ्रूट है जो इतना पसंद करता हूं कि चार में से तीन तो मैं वही पीसेस उठा लूंगा और एक पीस में अलग से फिर किसी दूसरे फ्रूट का उठाऊंगा। तो मैंने थ्री सी वन जो लिखा है वो किस लिए लिखा है कि इन तीन में से मैंने कोई सा एक टाइप उठा लिया, उस एक टाइप के तो मैंने तीन पीसेस ऑलरेडी अपने बैग में डाल लिए उठा के। अब मेरे पास में एक फ्रूट और सिलेक्ट करने का, अ, यहां पर टारगेट है, लेकिन मैं तो अभी भी टाइप के बारे में ही सोचूंगा। मैं अगर अब एक डिफरेंट लेना चाहता हूं तो मेरे पास में अब कितने टाइप बचे, मेरे पास में अब दो टाइप बचे। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा फिर यहां पे उन दोनों में से कोई एक टाइप सिलेक्ट करूंगा, लेकिन उसके बाद में उस पर्टिकुलर टाइप का मुझे एक ही पीस उठाना है, वो तो यहां पे केस लिखते समय ही मैंने डिफाइन कर दिया है। सो आगे यहां पे मुझे और कुछ लिखने की जरूरत अब नहीं पड़ेगी, यहां पर बस मैं केसेस कैसे कैसे बन सकते हैं उतना ही लिखूंगा। थ्री सी वन से हमने क्या किया, वो टाइप सिलेक्ट कर लिया जिसके मैं तीन पीसेस उठाऊंगा। टू सी वन से क्या किया, बचे हुए दो टाइप में से एक टाइप ले लिया जिसके अंदर से मैं एक पीस सिलेक्ट करूंगा। और क्या क्या सिनेरियो हो सकता है यहां पे, एक सिनेरियो इसके अंदर यह भी हो सकता है कि हम, अ, दो जो है सेम ले लें लेकिन दो डिफरेंट ले लें, ऐसा भी हो सकता है। सोच के देखो एक बार, आपके पास में दो तो एप्पल्स हैं लेकिन एक मैंगो एक बनाना है, हो सकता है कि नहीं हो सकता है? आपके पास में दो एप्पल्स हैं और एक मैंगो एक बनाना है, that is also a favourable scenario. ठीक है, और वो अगर आप यहां पे सॉल्व करना चाहते हो तो क्या ऐसा ही कुछ केस मुझे यहां पे लिखना चाहिए, है ना, वहां पर इंकॉर्पोरेट करना तो पड़ेगा मुझे अपने आंसर में। तो हम ऐसे कुछ लिखेंगे इसको, two same and two different, two same two different. अब यहां पर, उम, अगर मुझे, अ, रिप्रेजेंट करना है तो मैं कैसे करूंगा, मैं यहाँ पे फिर से तीन में से कोई एक टाइप सिलेक्ट कर लेता हूँ, तीन में से, है ना, तीन ही टाइप है हमारे पास में, कोई एक टाइप सिलेक्ट कर लेता हूँ। उन, उस एक टाइप के मैं यहाँ पे दो पीसेस उठा लूँगा। यहाँ पर पहला वाला पोर्शन मेरा खत्म हो गया, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे दो डिफरेंट चाहिए। अगर मुझे दो डिफरेंट चाहिए तो यहाँ पे वैसे बहुत ही आसान है, वो बचे हुए दो में से मैं दो टाइप सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब दो में से दो टाइप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे वैसे तो कुछ लिखने की जरूरत थी नहीं क्योंकि क्वेश्चन बहुत आसान है, लेकिन दो में से दो टाइप मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा और उनका एक एक पीस उठा लूँगा, ठीक है। दो डिफरेंट चाहिए ना क्योंकि अब आपको, ठीक है, and it should be different from the one that we have already selected, ठीक है। तो हमारे पास में ये वाला टाइप तो खत्म हो गया थ्री सी वन से, जो बचा उसमें से अब बचे हुए दो टाइप का हमने सिलेक्शन किया और उनका एक एक पीस मैं अब यहाँ पे उठाने वाला हूँ एज पर द कंडीशन। लेकिन अब आता है यहाँ पे सबसे interesting case which is two same of one kind and two same of another kind, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है जैसे कि आपने दो एप्पल्स ले लिए, दो मैंगोज ले लिए, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो अब इस चीज को मैं कैसे लिख सकता हूं, two same and two same dash, two same and two same dash, क्योंकि यहां पे ये डैश लगाने का मतलब क्या है कि आपको याद रहे कि बेसिकली ये दोनों अलग-अलग टाइप के सेम हैं, ये सेम तो है लेकिन अलग-अलग सेम है, ठीक है। ऑलराइट, तो यहां पर बच्चे कई बार एक गड़बड़ कर देते हैं, वो क्या बोलते हैं कि अच्छा ठीक है, यहां तक हम जो करते आ रहे थे वही सेम काम करते हैं, three C one, three C one, three C one, three C one, यहां पर भी हम थ्री सी वन करते हैं, ठीक है। अगर मैं यहां पे थ्री सी वन करूंगा तो अब मेरे पास में, अ, जो है पहला वाला जो सेम लेना चाहता हूं उसके मैं यहां पे दो पीसेस उठा लूँगा। फिर मेरे पास बचेंगे कितने, मेरे पास यहां पर बचेंगे दो और टाइप्स, मैं उन दोनों टाइप में से भी कोई एक टाइप सिलेक्ट कर लूँगा और वो जो मेरे पास में टाइप आएगा उसके भी मैं दो पीसेस ले लूँगा, और यहां पर आके हो जाती है थोड़ी सी गलती, ठीक है। आप यहां पर देखोगे तो आपके यहां पे आंसर जो है 18 निकल कर आएगा शायद रादर देन, uh, 15, ठीक है। तो यहां पर गलती क्यों ही उसको समझने की जरूरत है। uh, एक बार तभी मैं एक बार आपको बताता हूं कैलकुलेशन कैसे होने वाला है। पहले वाले का आंसर यहां पे 3 निकल कर आएगा, इसका आंसर आपका 6 निकल कर आएगा, इसका आंसर आपका 3 निकल कर आएगा, ठीक है। ये 12 हो गया है और ये आपका 6 है, ठीक है। एज पर करंट नंबरिंग यहां पर ही आपका 6 निकल कर आ रहा है, ठीक है। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है कि आपने जब यहां पे three C one and then two C one किया तो यहां पर आपके double number of cases repeat हो गए, क्योंकि आप यहां पे जब थ्री सी वन कर रहे हो तो इसके अंदर कौन सा केस इंक्लूडेड है, जब आपने पहले एप्पल सिलेक्ट किया, और जब टू सी वन कर रहे हो तो इसके अंदर यह भी केस इंक्लूडेड है जब आपने यहां पे बाद में बनाना किया। लेकिन आप अगर ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर एक और केस इंक्लूडेड है, जब आप थ्री सी वन कर रहे हो तो आपने पहले दो बनाना सिलेक्ट कर लिए और टू सी वन से आपने बाद में दो एप्पल सिलेक्ट कर लिए। तो आप यहां पे एप्पल और बनाना ही अल्टीमेटली अगर सिलेक्ट करके ले जा रहे हो, चाहे आपने यहां पे एप्पल पहले सिलेक्ट किए हो चाहे आपने यहां पे बनाना पहले सिलेक्ट किए हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपके यहां पे क्वेश्चन क्या है, आपका क्वेश्चन ये है कि आप सिलेक्ट कितने तरीके से कर सकते हो। इसका मतलब यह है कि आपके पास में बेसिकली क्या सिनेरियो बन सकता है, वो इंटरमीडिएट स्टेप हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है बेसिकली, ठीक है। तो इसलिए यहां पर ये पर्टिकुलर आपका कैलकुलेशन थोड़ा सा धोखा दे जाता है। तो इसलिए जब भी यहां पर आपको टू सेम और टू सेम डैश का डिस्कशन होगा, हम यहां पर बोलेंगे कि हमें <coughs> इस तरह के क्वेश्चंस में दोनों टाइप का सिलेक्शन एक साथ करना होगा।
हमें तो पता है ना यहाँ पे कि भाई दोनों टाइप जो यहाँ पे हमारे पास सिलेक्ट होंगे, दोनों टाइप जो हमारे पास सिलेक्ट होंगे, दोनों का यहाँ पर मुझे दो दो पीसेस उठाना है, मेरा काम यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। So instead of writing three C one and then two C one, what we should do is we should directly write three C two. ठीक है, यहाँ पे ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। आई होप सारे बच्चों को यहाँ पर जो है टेक्निकलिटी यहाँ पे क्लियर हो गई है कि हम यहाँ पे क्या करेंगे। लास्ट वाले केस में हम तीन टाइप में से दो टाइप को सिलेक्ट कर लेंगे और दोनों ही टाइप के यहाँ पे अगर मैं दो दो पीसेस उठा लूँगा तो मेरे यहाँ पे चार फ्रूट्स कंप्लीट हो जाएँगे। And that is how we will calculate the answer for such questions. ठीक है, यहाँ पर आपके इसमें टोटल आंसर कितना निकल कर आता है, फिर यहाँ से 15 आपका आंसर निकल कर आता है। ठीक है, सिंपल लग रहा है सारे बच्चों को? Yes, alright. Now this, uh, this particular, uh, sir exponent वाले क्वेश्चंस कराएँगे? हाँ बिल्कुल कराएँगे, लेकिन, uh, उससे भी बेहतर लेक्चर आज का है, है ना, क्योंकि एक्सपोनेंट वाले क्वेश्चन जो है, uh, बच्चे समझते तो बहुत अच्छे तरीके से हैं, पर एग्जाम में अल्टीमेटली जो है उसको जो है कचरा करके आते ही हैं। ठीक है, so more important is what is going on in today's lecture, क्योंकि हम, uh, यहाँ पर बहुत सारे जो एक्सपोनेंट वाले क्वेश्चन, मतलब बच्चा मल्टीनॉमियल की बात कर रहा है, आगे आने वाले लेक्चर में ऑब्वियसली उसका डिस्कशन भी होने वाला है। ठीक है, अ, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसके अंदर हम मल्टीनॉमियल को स्किप करके कुछ दूसरे तरीके से आंसर निकाला, निकालने की कोशिश कर सकते हैं। ठीक है, सो आज के लेक्चर में बेसिकली वो हम सीखने वाले हैं। ऑलराइट, डायरेक्ट क्यों नहीं कर सकते हैं ना, यहाँ पे बिल्कुल आप डायरेक्टली करके देखो। यहाँ पर डायरेक्ट करने का सबसे इंपॉर्टेंट, अ, अंडरस्टैंडिंग तो सीधे सीधे मैंने आपको दे दिया था। यहाँ पर आप डायरेक्टली करना चाहते हो मतलब क्या करोगे, फिफ्टीन सी फोर करोगे, उससे तो आपको उसमें पता नहीं क्या आंसर निकल कर आएगा। फिफ्टीन सी फोर क्यों नहीं कर सकते वो भी मैंने आपको बता दिया, क्योंकि यहाँ पर 15 सारे के सारे डिस्टिंक्ट नहीं है। हमारा जो एनसीआर का डेफिनेशन है उसके अंदर ही क्या लगता है, एनसीआर की डेफिनेशन में ही हम बोलते हैं कि एन डिस्टिंक्ट अवेलेबल ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, पॉइंट समझ में आ रहा है? अ, सर शॉर्ट वे है क्या? यस यस, मैं इसका लॉन्ग वे भी डिस्कस करूँगा। ये इस क्वेश्चन का शॉर्ट वे ही है, इसका लॉन्ग वे होता है मल्टीनॉमियल थ्योरम का इस्तेमाल करके, जो हम आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। ठीक है, and this is how we bypass multinomial theorem in such questions. ठीक है, ऑलराइट, पॉइंट समझ में आ रहा है? This is the way to bypass multinomial theorem, जो हमने अभी पढ़ा नहीं है। ठीक है, लेकिन मेरी बात मानो कि वो मल्टीनॉमियल थ्योरम पढ़ के आपको कोई बहुत खुशी भी नहीं होने वाली है। हम पढ़ेंगे बहुत अच्छे तरीके से, आपको सब समझ में आ जाएगा, लेकिन अल्टीमेटली आप बोलोगे सर फिर तो यही मेथड अच्छी है हमारी। ठीक है, चलो अब यहाँ पे कॉन्फिडेंस के लिए एक और क्वेश्चन करके देखते हैं। ठीक है, ऑल डिफरेंट यहाँ पे बेटा नहीं कर पाएँगे ना हम, क्योंकि यहाँ पर आपके उसमें ऑल डिफरेंट कैसे हो सकते हैं। अच्छा ट्राई, गुड ट्राई, है ना। एक बच्चा बोल रहा है सर ऑल डिफरेंट कर सकते हैं क्या? नहीं, ऑल डिफरेंट क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे पास में यहाँ पे चार डिफरेंट टाइप होने चाहिए थे ना। यहाँ पर ऑरेंजेस भी अगर होते तो हम ऑल डिफरेंट वाला सिनेरियो सोचते हैं ना यहाँ पे तो, लेकिन हमारे पास में तीन ही टाइप है तो चार यहाँ पे डिफरेंट तो हो नहीं सकते। ठीक है, ऑल राइट, चलो और एक क्वेश्चन करते हैं यहाँ पे। Next question is again a very standard question, है ना। आपको ये कंसेप्ट सिखाने के लिए हर रेफरेंस बुक में ये वाला क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेगा एंड, uh, अच्छा क्वेश्चन है इसलिए हर जगह मिलेगा। सो हम भी करते हैं इसको अच्छे से। Uh, find the number of 4 letter words that can be created using the letters of the word mathematics. Mathematics के <clears throat> चार वर्ड्स को सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे लेटर्स क्रिएट करने, uh, सॉरी वर्ड्स क्रिएट करने।
तो यहां पर प्रॉब्लम समझ में आ रहा है कि हमने इस तरह का क्वेश्चन पहले किया है, हमने इस तरह का क्वेश्चन पहले किया है। हम क्या करते हैं, यहाँ पे जितने भी है उनमें से एनसीआर कर लेते हैं, उसके बाद में जो आएंगे आर उनको आर फैक्टोरियल बेस में अरेंज कर लेंगे। तो ये तो एनपीआर जैसा लग रहा है हमें। तो लास्ट वाला क्वेश्चन जो था उसके अंदर क्योंकि सिलेक्शन था इसलिए वो एनसीआर वाली फील दे रहा था। ये वाले क्वेश्चन में क्योंकि आपको अरेंजमेंट करके वर्ड्स क्रिएट करने के लिए बोला गया है इसलिए आपको एनपीआर वाली फील दे रहा है। लेकिन ये क्वेश्चन फिर से एनपीआर से नहीं होगा सॉल्व, क्योंकि आपके पास में यहाँ पे जो लेटर्स अवेलेबल हैं, आपके पास में जो लेटर्स अवेलेबल हैं उनके अंदर रिपीटिशंस भी हो रहे हैं, वो सारे के सारे डिस्टिंक्ट नहीं हैं। It is very important to distinguish between the questions, क्योंकि यहां पे बस मैथमेटिक्स की जगह में अगर कोई दूसरा वर्ड दे दूंगा तो हो सकता है कि वो डायरेक्टली एनपीआर से हो जाए, बिल्कुल ऐसा ही दिखेगा। लेकिन अगर उसके अंदर रिपीटेशंस नहीं है, हम डायरेक्टली यहां पर क्या कर सकते हैं, एनपीआर अप्लाई करके आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो अब यहां पर देखो आपको इस तरह के क्वेश्चन को आंसर करने के लिए फिर से क्या करना पड़ेगा। This question is very much similar to apple mangoes bananas वाला क्वेश्चन, जहां पर हम पहले सिलेक्ट करेंगे चार लेटर्स मेहनत करके और फिर उनको अरेंज करेंगे। ओके ऑलराइट, तो यहां पर सिलेक्ट करने के लिए मुझे पहले पता होना चाहिए कि मेरे पास में कितने एम हैं, कितने ए हैं, है ना। तो यहां पर इसको अच्छे से लिखना जो है वो भी सीख लो आप। यहां पे हमारे पास में एम कितने हैं, तो एक एम यहां पर है, एक एम यहां पर है, मतलब मेरे पास में दो एम है, ठीक है। उसके बाद में ए, ए कितने हैं मेरे पास में, एक यहां पर है, एक यहां पर है, तो मेरे पास में दो ए हैं। और टी कितने हैं मेरे पास में, टी यहां पर है, टी यहां पर है। Alright, and then we have I guess everything only once, H E I C S, H E I C S, ठीक है। This is how we can actually break the word mathematics, ताकि हमें यहाँ पे रिपीटेशन वाली चीजें जो हैं अप फ्रंट नजर आने लग जाए, ठीक है। तो this is very similar to भाई दो मैंगोज है, दो एप्पल्स है, दो टमाटर है, जो भी है, ठीक है। और आगे भी आप यहाँ पे कुछ इसको अलग-अलग फ्रूट्स के नाम दे सकते हो। ओके, सो अब मुझे यहाँ पे बात क्या आपको समझ में आई है कि ये क्वेश्चन इतना डिफिकल्ट क्यों हो रहा है? क्या बच्चे यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि सर हम इसके अंदर क्यों नहीं ये करें कि भाई इसको एक ही एम मान लेते हैं, एक ए मान लेते हैं, एक टी मान लेते हैं, हमारे पास में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो जाएंगे, हम यहाँ पे एट पी फोर करके खुश हो जाते हैं। सर आपने तो बोला कि यहाँ पे डिस्टिंक्ट होना चाहिए, तो यहाँ पे मैं रिपीटेशंस को इग्नोर ही कर देता हूँ, लेकिन इग्नोर करके आपका यहाँ पे बहुत सारे केसेस जो हैं वो एलिमिनेट हो गए, क्योंकि यहाँ पर हम मामा और टाटा टाइप के वर्ड्स भी बनाना चाहते हैं। अगर मैं मैथमेटिक्स में से कुछ लेटर्स उठा रहा हूं और उनकी मदद से अगर मैं फोर लेटर वर्ड्स बनाना चाहता हूं तो मामा भी बनना चाहिए यहाँ पे, है ना, एम ए एम ए, मतलब रिपीटेशन वाले भी यहाँ पे आपके वर्ड्स बनने चाहिए, ठीक है। So we can not leave out on those cases, है ना। यहाँ पे पीएनसी में तो आपका एक नंबर भी अगर ऊपर नीचे हो जाएगा, एक क्वांटिटी काउंटिंग में भी ऊपर नीचे हो जाएगी, तो यहाँ पर तो आपका गलत आंसर ही हो जाएगा वो, ठीक है। सो मेक श्योर कि you are not missing out on those types also, ठीक है। वो वाले टाइप ऑफ वर्ड्स भी आपको यहाँ पे काउंट करने होंगे।
केसेस बनाने पड़ेंगे, बिल्कुल सही आइडिया है आपका बेटा, यहाँ पे केसेस बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर आपके केसेस क्या-क्या बनेंगे, बहुत सारे केसेस नहीं बनेंगे, that's why it is again an okay question for us. तो यहाँ पर हम फिर से जैसे हमने लास्ट पर्टिकुलर, अ, जो है क्वेश्चन में केसेस बनाना सीखा, यहाँ पर भी वही करते हैं। पहले यहाँ पे देखो कि आपके उसमें कितने टाइप्स हैं, ठीक है, आपके उसमें कितने टाइप ऑफ लेटर्स हैं, ठीक है। तो ये सेम टाइप है, ये सेम टाइप है, ये सेम टाइप है, ठीक है। तो हमारे पास में अगर टाइप का काउंटिंग हो तो टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3, 4, 5, 6, 7, 8, मेरे पास में 8 different type of letters present है, ठीक है। तो जैसे बच्चा लास्ट क्वेश्चन में बोल रहा था कि ऑल डिफरेंट हो सकता है क्या, हाँ तो लास्ट क्वेश्चन में नहीं हो सकता था, लेकिन ऑल डिफरेंट इस क्वेश्चन में हो सकता है, ठीक है। तो हम वहीं से स्टार्ट करते हैं, ऑल डिफरेंट वाले सिनेरियो से हम यहां पे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो ऑल डिफरेंट, सारे के सारे अगर मुझे डिफरेंट लेटर्स सिलेक्ट करके वर्ड्स क्रिएट करना है तो मैं यहां पर क्या बोलूंगा, मेरे पास में सारे के सारे अगर डिफरेंट सिलेक्ट करने का आइडिया है, मतलब हर एक का एक एक लेना है मुझे, जो भी मैं लूंगा हर एक का एक एक लूंगा, ठीक है। तो उस सिनेरियो में मैं सोचता हूं कि मेरे पास में कितने अलग-अलग टाइप्स हैं, तो मेरे पास में 8 डिफरेंट टाइप्स हैं, ठीक है। मेरे पास में 8 डिफरेंट टाइप्स हैं, उनमें से मैं 4 डिफरेंट टाइप्स सिलेक्ट कर लेता हूं। एक बार मेरे पास में ये 4 different types of letter select हो गए, लेटर से एक टी उठा लिया, एक ए उठा लिया, एक एच उठा लिया, एक ई उठा लिया, ठीक है, H A T E hate, कुछ और उठा लो चलो, ठीक है। लेकिन पॉइंट समझ गए ना आप सारे बच्चे, ठीक है, कि आपका यहां पर जो बेसिकली, अ, सिलेक्शन है वो 4 लेटर्स का हो चुका है, लेकिन अभी आपको वर्ड्स भी तो क्रिएट करना है, आपको यहां पे वर्ड्स भी क्रिएट करना है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि आप अभी इसको 4 फैक्टोरियल से फर्दर मल्टीप्लाई भी करोगे। इस क्वेश्चन में यह नई बात है क्योंकि हमें यहां पे केवल सिलेक्शन पे अपने कैलकुलेशन को नहीं रोकना है, हमें यहां पे वर्ड्स भी क्रिएट करके बताने हैं। ऑलराइट, नेक्स्ट यहां पर और क्या हो सकता है सिनेरियो? एक सिनेरियो ये हो सकता है कि हमारे पास में दो तो डिफरेंट हैं, है ना, और हमारे पास में दो सेम हो गए, दो डिफरेंट दो सेम, या फिर इसके पहला वाला जो लिखने का तरीका था वही अच्छा लग रहा था क्या, जिसमें हम सेम को पहले लिख रहे थे, दो सेम एंड दो डिफरेंट, दो सेम एंड दो डिफरेंट, ऐसा हमारा एक सिनेरियो बन सकता है। हाँ, तो ये वाला सिनेरियो अगर आपके पास में आ रहा है तो हम किस तरह के जो है, अ, लेटर्स का सिलेक्शन सोच रहे हैं, इसका मतलब है ना, तो हम यहां पे सोच रहे हैं M M A T, M M A T, है ना, this is also a valid case to selection. मेरे पास अल्टीमेटली क्या होना चाहिए, मेरे पास अल्टीमेटली दो एक जैसे दिखने वाले लेटर्स होना चाहिए और दो डिफरेंट दिखने वाले लेटर्स होना चाहिए। तो एम एम ए टी में हो रहा है क्या, एम एम ए टी में वो हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये आप हमेशा लाइक में ही इस्तेमाल करोगे, ऐसा कुछ यहां पे जरूरी नहीं होता। इनको आप डिस्टिंक्ट में भी तो इस्तेमाल कर ही रहे हो ना। अगर इसका एक ही लोगे तो आप बोलोगे कि डिस्टिंक्ट है वो, लेकिन उसके दो ले लोगे तो वो लाइक वाले में काउंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप यहां पे डिफरेंट वाले सिनेरियोज में भी एम ए टी का इस्तेमाल कर सकते हो। चलो, तो अब यहां पे दो सेम, अब लेकिन अगर मुझे दो सेम लेना ही है तो मैं यहां पे गारंटी से बोल सकता हूं कि ये वाले तो मुझे हेल्प करेंगे ही नहीं करेंगे, ये मुझे हेल्प नहीं कर सकते, मुझे यहाँ पे दो एच मिल ही नहीं सकते, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मुझे दो सेम सिलेक्ट करना है तो मैं इनकी मदद लेने की ही सोचूँगा, इनके पास ही जाके हमें भीख मांगनी पड़ेगी कि आ जाओ वर्ड बनाने हमें, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास में तीन टाइप है, ठीक है। तो हम तीन टाइप में से कोई सा भी एक टाइप सिलेक्ट कर लेते हैं, तीन टाइप में से कोई सा भी एक टाइप हम सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। उस टाइप के हम दो चुपचाप पीसेस उठा लेंगे, ठीक है। जैसे कि यहां पर हमने दो एम उठा लिए। एंड then क्या करेंगे, एंड then अब मुझे दो डिफरेंट चाहिए। अब डिफरेंट का सिलेक्शन तो यहां पे करना हमें आता है ना, डिफरेंट का सिलेक्शन में कौन सी बड़ी बात है। हम ये बोलेंगे कि हमारे पास में अब कितने डिफरेंट टाइप्स बचे हैं, ध्यान से सोच के बताना, हमारे पास में कितने डिफरेंट टाइप्स बचे हैं। पांच नहीं, सात डिफरेंट टाइप्स बचे हैं अभी हमारे पास में। यस, हमारे पास में कितने बचे हैं, सेवन डिफरेंट टाइप्स बचे हैं, ठीक है। क्योंकि आपने यहां पे तीन में से कोई एक सिलेक्ट कर लिया, तीन में से कोई एक आपने सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। लेट से आपने एम सिलेक्ट कर लिया, तो अभी भी डिफरेंट के लिए आप इन दोनों का इस्तेमाल कर सकते हो ना, जैसे कि वहां पे आपको एग्जांपल मैंने ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। तो हम यहां पर आप क्या बोलेंगे, हम ये बोलेंगे कि हमारे पास में type one, type two, type three, type four, type five, type six, type seven, हमारे पास में टोटल सेवन डिफरेंट टाइप्स अभी बचे हैं, जिसमें से दो टाइप्स में सिलेक्ट कर लेता हूं, उनको मैं वर्ड्स बनाने में यूज कर लूंगा। तो थ्री सी वन से जो किया मैंने वो क्या बोल रहा है, थ्री सी वन से आपने इनमें से कोई एक टाइप सिलेक्ट किया, उसके दो पीसेस उठा लिए, और सेवन सी टू में से आपने फिर से यहाँ पे दो आपके अलग-अलग लेटर्स उठा लिए, ठीक है। वो कुछ भी हो सकते थे, वो आई और सी भी हो सकते थे, तो यहाँ पे M M I C type का भी यहाँ पे जो है आपका सिलेक्शन हो सकता था, ठीक है। सो, लेकिन अभी यहाँ पर आपके पास में अब जो ये, अ, सिलेक्शन आया है, one of the examples is this, अ, ये तो अभी केवल सिलेक्शन हुआ ना, अभी इनको अरेंज भी करना पड़ेगा अगर आपको अलग-अलग वर्ड्स यहाँ पे क्रिएट करने हैं तो, ठीक है, आपको यहाँ पे क्रिएट भी तो करना है। तो क्या करेंगे, इन चारों को अरेंज करेंगे। लेकिन अगर मुझे इन चारों को अरेंज करना है तो यहां पर मुझे क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मैं चार चीजों को अरेंज करना चाह रहा हूं तो फोर फैक्टोरियल तो होगा ही होगा, लेकिन क्योंकि इनमें से पक्के से दो एक जैसे हैं, क्योंकि हमारा केस ही बोल रहा है कि दो एक जैसे हैं, हमारा केस ही बोल रहा है कि इस पर्टिकुलर केस में हम दो एक जैसे वाले लेने वाले हैं, तो अरेंज करते समय मुझे ऑलरेडी आइडिया है, मुझे ऑलरेडी आइडिया है कि यहां पर मुझे दो फैक्टोरियल से इसका मतलब डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। ऑलराइट, और क्या यहां पे सिनेरियो बन सकता है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट आपका सिनेरियो यहां पे बन सकता है इन विच आ, आप ले सकते हो दो सेम एंड दो सेम डैश, दो सेम एंड दो सेम डैश, है ना। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि हमने लास्ट क्वेश्चन में देखा था। और यहां पे गलती क्या होती है वो भी हम यहां पे समझ चुके हैं। जब भी हमारे पास में दो सेम दो सेम डैश वाला सिनेरियो आता है, हम यहां पे दोनों केसेस का सिलेक्शन एक साथ करते हैं, दोनों का सिलेक्शन एक साथ करते हैं, ठीक है। ऑलराइट, दोनों यहां पर हम कौन-कौन से रिपीट करने वाले हैं, मामा बनाने वाले, टाटा बनाने वाले हैं, है ना, जो भी बनाने वाले हैं हम यहां पे एक साथ पहले ही बता देंगे कि हम कौन-कौन से ले रहे हैं, ठीक है, कौन-कौन से दो टाइप ले रहे हैं। तो यहां पर अगर आपको दो सेम दो सेम चाहिए तो ऑब्वियसली ये तो अब हेल्प करेंगे ही नहीं, ठीक है। आपके पास में अब यहां पे तीन टाइप्स हैं, तीन टाइप में से कोई से भी दो टाइप आप सिलेक्ट कर लो, तीन में से कोई से भी दो टाइप आप सिलेक्ट कर लो और दोनों ही टाइप के दो दो पीसेस आप उठा सकते हो। तो आपने अगर दो, दो पीसेस यहाँ पे उठा लिए हैं तो लेट से आपने यहाँ पे एम एम और ए ए उठा लिए, तो आपके पास में अब ये हाथ में चार लेटर्स हैं। अब आप इनको अरेंज कर लो। इनको अरेंज करने के लिए आप यहाँ पे फर्दर क्या करना चाहोगे, इनको अरेंज करने के लिए आप यहाँ पे इनको मल्टीप्लाई करोगे किससे, फोर फैक्टोरियल होना चाहिए था, है ना, चार है इसलिए, लेकिन उसमें से दो एक जैसे हैं और भी दो एक जैसे हैं, इसलिए आपको फर्दर टू फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा। पॉइंट समझ में आ रहा है? हाँ भोपाल सिंह, एनर्जी हो सकता है मेरी कम लग रही होगी, चार दिन से बीमार था शायद इसलिए ऐसा लग रहा है आपको, बट कोई बात नहीं, धीरे धीरे हो जाएगी आदत फिर से। पॉइंट समझ में आ रहा है सारे बच्चों को? यस, आईआईटी की पुरानी बुक से बिल्कुल उससे ही पढ़ाई कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। हम्म, क्लियर हो गया सारे बच्चों को? So this is how we will, uh, actually, uh, take these questions ahead. अगर आपके पास में यहाँ पे सिलेक्शन हो रहा है, एग्जैक्ट नंबर ऑफ क्वांटिटीज का सिलेक्शन हो रहा है, लेकिन आपके पास जो अवेलेबल क्वांटिटीज हैं वो सारे की सारी डिस्टिंक्ट नहीं हैं, तो आप यहाँ पे केसेस बना के उनको सॉल्व करोगे। Very very important concept that we have just covered, ठीक है। But next comes even, even, uh, interesting concept to discuss, ठीक है। Uh, नेक्स्ट जो हमारा कंसेप्ट रहेगा that would be for distribution. अब distribution of objects में भी यहां पर मैंने इसको दो पर्टिकुलर सेक्शंस में डिवाइड किया है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ऑब्जेक्ट आपका हो सकता है या तो आपके उसमें ऑब्जेक्ट्स सारे के सारे डिस्टिंक्ट हो सकते हैं, या फिर सारे के सारे आपके पास में, अ, लाइक ऑब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है, ठीक है। So we will first start with, uh, distinct objects का डिस्ट्रीब्यूशन, फिर उसके बाद में हम लाइक ऑब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, और उसके बाद में अगर मिक्सचर आ गया तो कुछ एक जैसे हैं कुछ अलग-अलग है तो क्या करेंगे, ठीक है, उसका भी डिस्कशन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाला है, ठीक है। ऑलराइट, सो हम यहाँ पे अब डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर फोकस करेंगे। सिलेक्शन वाला टाइम गया है ना, सिलेक्शन का हमने यहाँ पे ऑलरेडी डिस्कशन लास्ट क्लास में स्टार्ट कर दिया था। दिस वाज अनदर लेक्चर जहां पर हम सिलेक्शन का थोड़ा सा डिस्कशन कर रहे हैं। Now comes, uh, the point जब हम यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, है ना, डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन करना है। बहुत ही सिंपल आइडिया है, यहाँ पर आपको अलग से कोई थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग की जरूरत नहीं है, हम यहाँ पे प्रैक्टिकली ही चीजों को समझ के आंसर कर सकते हैं, ठीक है। So let us start with a very very basic question, ठीक है, कि भाई सिनेरियो क्या है। Number of ways of distributing five different ice creams among three students, पांच डिफरेंट आइसक्रीम्स, है ना, हम यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहते हैं। हम आइसक्रीम वाले हैं, है ना, हम ठेले पे खड़े हैं, हमारे पास में जो है दिन में बहुत अच्छा हमारा धंधा हुआ है, ठीक है, हमारा यहाँ पर जो है ऑलरेडी सारे आइसक्रीम बिक चुके हैं, ये पांच आइसक्रीम हमारे पास में बचे हैं, ठीक है। स्कूल के बच्चे हैं, उनके पास पैसे वैसे तो होते नहीं है, ठीक है, तो आइसक्रीम वाला जो बंदा है वो सोच रहा है क्या, है ना, मतलब हम, हम क्या सोच रहे हैं कि दे देते हैं यार इनको, कोई टेंशन नहीं है, देते हैं, घर चलते हैं, आराम करेंगे, ठीक है। तो यहां पर सिनेरियो क्या है, find the number of ways of distributing 5 different ice creams among 3 students. कैसे किया जाएगा, कितने, कितने अलग-अलग तरीके से यहां पर मैं डिस्ट्रीब्यूशन कर सकता हूं विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन। अब यहां पे इस बात को भी समझने की जरूरत है कि विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन का क्या मतलब है। विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन का क्या मतलब है? विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन का यह मतलब है कि हो सकता है कि इसको जो है इतनी जल्दी थी घर जाने की, मतलब हमें इतनी जल्दी थी घर जाने की कि हमने सारे के सारे पांचों को पांचों आइसक्रीम इस बंदे को पकड़ा दिए और बोला कि जाओ, है ना, बाकी दोनों को यहाँ पे हमने दिए ही नहीं आइसक्रीम। ऐसा भी तो हो सकता है। तो यहाँ पर विदाउट रिस्ट्रिक्शन का यह मतलब है कि सारे के सारे आइसक्रीम एक पर्टिकुलर स्टूडेंट को भी मिल सकते हैं। हाँ, वेरी गुड, 3 की पावर 5, 3 की पावर 5, बहुत बढ़िया, है ना। तो यहाँ पर, अ, बिल्कुल सही आंसर है, इसका आंसर है 3 की पावर 5। यहाँ पर आपको केवल क्या करना होता है, जैसे मैंने यहाँ पर आपको बताया, यहाँ पे थ्योरी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं, आप केवल सिनेरियो को अच्छे से अगर इमेजिन करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, है ना। एंड बहुत सारे बच्चे यहाँ पे लेकिन गलत आंसर बताते हैं, 5 की पावर 3 आंसर बताते हैं, तो उनने यहाँ पे जो है अच्छे तरीके से देख लेना चाहिए कि यहाँ पर आप गलती क्या कर रहे हो, ठीक है। क्योंकि आप अगर इसको सही तरीके से सोचोगे तो आपके पास में कभी भी गलत आंसर आ ही नहीं सकता। अ, जब भी आपको डिस्ट्रीब्यूशन करना है, always think that you are the person in charge of distribution. जब भी आपको सिलेक्शन करना है, imagine yourself in charge of doing the selection, ठीक है। अगर आप ये सोच के करोगे तो आपकी गलतियां नहीं होंगी, ठीक है। बहुत छोटी-छोटी बातें, लेकिन उससे आपके यहाँ पे पीएनसी का बहुत, अ, मिसकंसेप्शन जो है या गलतियां जो है एकदम से कम हो जाएंगी, ठीक है। तो भाई इसलिए मैंने बोला कि हम हैं वो आइसक्रीम वाले जो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं सोच रहा हूं कि भाई मैं यहाँ पे एक एक करके सारी आइसक्रीम्स देना अगर स्टार्ट करूंगा, ठीक है, तो पहली वाली आइसक्रीम मैं अगर देने की सोच रहा हूं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है मेरे पास में, तो मेरे सामने तो 3 लोग हैं ना, मैं पहली वाली आइसक्रीम जो है 3 तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर सकता हूं, या तो इस पर्सन को, या तो उस पर्सन को, या फिर उस पर्सन को। अगली वाली आइसक्रीम एंड देन अगली वाली आइसक्रीम, है ना। ऑब्वियसली यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप करेंगे, ऐसा मत बोलांगे सर पूरा का पूरा आइसक्रीम का बंडल उठा के एक साथ फेंक दिया, है ना, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। एक एक करके सारी आइसक्रीम देना है, है ना, डिस्ट्रीब्यूट करना है, क्योंकि यहाँ पे सारे पॉसिबल सिनेरियोज आपको सोचना है ना, तो सारे पॉसिबल सिनेरियोज तभी बनेंगे जब हम यहाँ पे इनको अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट करने की परमिशन देंगे, ठीक है। ऑलराइट, सो हमारे पास में बनेगा कैसे, यहां पर पहले वाले को डिस्ट्रीब्यूट करने के 3 तरीके एंड देन दूसरे वाले को भी डिस्ट्रीब्यूट करने के 3 तरीके, इस आइसक्रीम को भी डिस्ट्रीब्यूट करने के 3 तरीके, क्योंकि यहां पे कोई रिस्ट्रिक्शन तो है नहीं ना। हो सकता है पहला वाला आइसक्रीम इसके पास गया था, दूसरा वाला भी इसके पास ही जाएगा, ठीक है। एंड देन उसके बाद भी 3 तरीके, उसके बाद भी 3 तरीके, उसके बाद भी 3 तरीके, हर एक आइसक्रीम के पास में आपके पास में 3 तरीके हैं डिस्ट्रीब्यूशन के। And that is how easy distribution of distinct objects is. Distinct objects को अगर आपको डिस्टिंक्ट लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, ये आपका आंसर निकालने का डायरेक्ट तरीका होता है। Always imagine yourself as the person in charge of distribution. आपका यहां पे सही आंसर निकल कर आएगा विच इज 3 की पावर 5।
पॉइंट पकड़ा सारे बच्चों ने? यस। अदरवाइज, uh, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे गड़बड़ करते हैं, 5 की पावर 3 भी आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। क्यों? क्योंकि फिर से वो बुक का फॉर्मूला याद करने की कोशिश करते हैं, और बुक के फॉर्मूले ऐसे होते हैं कि भाई हमें ये याद नहीं रहता कि एम किसको बोला है, एन किसको बोला है, एम किसको बोला है। वहाँ पे ऐसा स्टेटमेंट लिखा होता है, number of ways of distributing m different objects in n different people is given by this की पावर दैट। अब यहाँ पे हम एग्जाम हॉल में बैठे बैठे सोच रहे होते हैं एम की पावर एन था कि एन की पावर एम था, था तो पक्के से समथिंग की पावर समथिंग, लेकिन एम की पावर एन था कि एन की पावर एम था। तो आप अगर यहाँ पे फॉर्मूले रटने की कोशिश करोगे तो there is a very good chance कि आपको वो धोखा देगा, ठीक है। <coughs> पॉइंट समझ में आ रहा है? लेकिन आप अगर प्रैक्टिकली सोचोगे तो आपको इस तरह के क्वेश्चन आंसर करने में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। ऑलराइट, चलो एंड, uh, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे यार और क्या डिस्कस करेंगे, इसके अंदर काफी आसान था वो, है ना। डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे जो है बस ऑब्जेक्ट चेंज कर सकता हूँ मैं, यहाँ पे कितने लोग अवेलेबल है वो चेंज कर सकता हूँ, तो वो तो प्रैक्टिस अब आपको हो जाएगी। Let us move on to the interesting one which is distribution of like objects. Distribution of like objects. अब यहाँ पे सोचो कि आपके पास में अगर वो पाँचों की पाँचों आइसक्रीम अगर एक जैसी होती तो हम तीन लोगों में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं without any restriction. This is what we want to study, कि वो पाँचों आइसक्रीम अगर एक जैसी होती है ना, तो इसमें और उसमें डिफरेंस क्या है। ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है इसके अंदर अब मेरे पास में सारे के सारे ही अगर वैनिला फ्लेवर हैं, सारे के सारे अगर सेम फ्लेवर हैं, ठीक है, तो इसका मतलब अब यहाँ पर स्टूडेंट जो है, जो यहाँ पर बेसिकली आइसक्रीम ले रहे थे, ठीक है, उनको तभी फर्क पड़ेगा जब उनके पास क्वांटिटी ऑफ आइसक्रीम चेंज होंगी, ठीक है। तो इसको 3 मिला, इसको 1 मिला, इसको 1 मिला। अब इसको कौन से वाले 3 मिले should not create a difference for him now, अगर यहाँ पे आपके सारे के सारे आइसक्रीम सेम होते तो। लेकिन अभी अगर मैं डिस्टिंक्ट वाले सिनेरियो में सोचूं तो 3 1 1 में भी मल्टीपल यहाँ पे सिनेरियोज एग्जिस्ट कर सकते हैं कि आपके पास में 3 आइसक्रीम तो आ रही है, है ना, लेकिन ये वाली 3 आ रही है कि ये वाली 3 आ रही है कि ये वाली 3 आ रही है कि कौन सी वाली 3 आ रही है, यहाँ पर वो भी अलग-अलग सिनेरियोज होंगे। लेकिन लाइक ऑब्जेक्ट्स के केस में 3 1 1 इज अ सिंगल सिनेरियो, अगर मैं इस तरीके से लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं तो। पॉइंट पकड़ में आ रहा है? Okay, alright, so this is, this is where, uh, the partition method will kick in, है ना। partition method आप बोल सकते हो उसको, या फिर बॉल एंड स्टिक मेथड बोल सकते हो। एंड बहुत ही अमेजिंग मेथड है यहाँ पर लाइक ऑब्जेक्ट्स को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, ठीक है। तो लाइक ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे जो है ज्यादा करके हमारे पास में कैसे होंगे, एप्पल्स, मैंगोज, बनानास, ये सब हम लाइक मान के चलते हैं। या फिर आपके पास में कुछ, अ, बॉल है, है ना, लाल कलर की बॉल है, नीली कलर की बॉल है, तो भाई वो भी जो है प्रोडक्शन के बाद में एक जैसी जो है, अ, बनती है, है ना। तो यहाँ पर लाइक ऑब्जेक्ट्स में इस तरह की चीजें आपको देखने के लिए मिलेंगी क्वेश्चंस में भी, ठीक है। ऑलराइट, तो आइडिया क्या है यहाँ पे? आइडिया ये है कि, uh, let, let us, let us discuss using this example itself, ठीक है। Distributing 5 like balls into 2 people.
अगर मुझे पांच एक जैसी दिखने वाली बॉल को ही डिस्ट्रीब्यूट करना है लेकिन दो लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, तो मैं ये सोच सकता हूं सबसे पहले कि यार क्यों ना मैं इन पांचों की पांचों बॉल्स को एक बार पहले टेबल के ऊपर अरेंज कर दूं। ठीक है, ये हर बार करना, दिमाग में करना हर बार, ठीक है, ये मत सोचो कि भाई ये तो बहुत ही बेसिक हो रहा है, नहीं, गलती नहीं करना है तो ये हर बार सोचना। ठीक है, तो हमने क्या किया, हमने पांचों के पांचों बॉल्स को टेबल के ऊपर अरेंज किया। अब टेबल के ऊपर अरेंज करने के बाद में मैंने क्या किया, एक स्टिक ला के बीच में रख दी, है ना, इसलिए इसका मेथड का नाम क्या है, बॉल एंड स्टिक मेथड। मैंने क्या किया, एक स्टिक ला के बीच में रख दी। अब मैं यहां पे क्या इंस्ट्रक्ट कर सकता हूं, यहां पे दो स्टूडेंट्स अगर को, दो स्टूडेंट्स को अगर मैं डिस्ट्रीब्यूट करना चाह रहा था, ठीक है, कि भाई स्टिक के पहले वाली बॉल जितनी भी है वो आपकी ले जाओ, स्टिक के बाद में जितनी भी बॉल्स हैं वो आपकी, वो आप ले जाओ। तो दो हिस्सों में अगर मुझे यहां पे बांटना है पांच चीजों को जो एक जैसी हैं, देन केवल क्वांटिटी ही तो मैटर कर रही है ना कि किस साइड में कितनी क्वांटिटीज आना चाहिए। तो वो कैसे जनरेट की जा सकती हैं, by just placing a partition, by just placing a stick in between the linearly arranged objects. ठीक है, फंडा पकड़ में आ रहा है, लेकिन यहां पे ऑलरेडी डिफाइंड है। ठीक है, यहां पे ऑलरेडी डिफाइंड है एक चीज, वो क्या कि स्टिक के पहले जो आपके पास में नंबर जनरेट हो रहा है वो पर्सन नंबर वन को मिलेगा, let us student number one को मिलेगा, और स्टिक के बाद में जितने भी है वो स्टूडेंट नंबर टू को मिलेगा। इसमें हम यहां पे ये नहीं करेंगे कि भाई स्टूडेंट नंबर टू कौन सा वाला पोर्शन उठाएगा, नहीं नहीं, स्टूडेंट नंबर वन जो है वो स्टिक के लेफ्ट वाला पोर्शन उठाएगा और स्टूडेंट नंबर टू जो है वो स्टिक के बाद वाला पोर्शन उठाएगा। ठीक है, इस तरह से हमारा ऑलरेडी यहां पे अंडरस्टैंडिंग है। तो अब यहां पे हम इस सिनेरियो को तो समझ गए कि हाँ यार ये बहुत अच्छा सिनेरियो है कि आ, हमारे पास में पांच ऑब्जेक्ट्स थे, हमको दो में डिवाइड करना था, तो लिटरली हमने डिवाइड कर दिया, हमने यहाँ पे एक पार्टीशन करके जो है हमारे पूरे अरेंजमेंट को डिवाइड कर दिया दो पार्ट्स में। ठीक है, अब इससे हमारे सारे केसेस हम कैसे जनरेट कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर अरेंजमेंट से हम सारे केसेस कैसे जनरेट कर सकते हैं। हम ये बोलेंगे कि यार जितने अलग-अलग तरीके से आप यहाँ पे पार्टीशंस रख सकते हो उतने अलग-अलग तरीके के आपके आंसर्स बन सकते हैं। तो आप एक्चुअली पार्टीशन यहां भी रख सकते हो। अगर आप पार्टीशन यहां रखोगे इंस्टेड ऑफ here, then आपके पास में S1 के पास में एक ही बॉल जाएगी, S2 के पास में कितनी चली जाएंगी, S2 के पास में यहां पर चार बॉल चली जाएंगी। लेकिन interesting thing is you can also keep partition here. अगर आप पार्टीशन यहां रख दोगे तो पार्टीशन के पहले अब कितनी बॉल्स हैं, पार्टीशन के पहले बॉल्स हैं ही नहीं, मतलब S1 को इस बार कुछ नहीं मिलेगा और S2 को क्या मिलेगा, सारे के सारे पांच बॉल S2 को मिल जाएंगी। बढ़िया बात है, यहां पे वैसे भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, हम यहां पे जो है जीरो वाले सॉल्यूशंस भी इंक्लूड करना चाहते हैं। विदाउट रिस्ट्रिक्शन के डिस्ट्रीब्यूशन में ही हम यहां पर क्या करेंगे, partition method का इस्तेमाल करेंगे। पॉइंट समझ में आ रहा है?
गैप मेथड का इस्तेमाल करना चाह रहे हो? नहीं, गैप मेथड का इस्तेमाल फिर से आपको यहाँ पे जो है धोखा देगा, क्योंकि अगला एग्जांपल अभी मैंने डिस्कस किया नहीं है। But just stay with it, just stay with it, है ना। अभी अगले वाले एग्जांपल भी हम चलेंगे। यहाँ पर गैप मेथड का इस्तेमाल करने का एक बच्चा जो है गाइडेंस दे रहा है, अ, लेकिन वो सही क्यों नहीं है उसका भी हम डिस्कशन करेंगे। ऑलराइट, सो अब यहां पर बताओ कि अब यहां पे हमारे अलग-अलग आंसर्स जनरेट कैसे हो सकते हैं। जितने अलग-अलग तरीके से आपको यहां पे एक पार्टीशन और पांच बॉल्स का अरेंजमेंट दिखाई देगा, उतने अलग-अलग टाइप के आपके आंसर जनरेट होंगे क्या? जितने अलग-अलग तरीके से आपके यहां पे पांच बॉल्स और एक पार्टीशन का अरेंजमेंट क्रिएट किया जा सकता है, उतने ही अलग-अलग सॉल्यूशंस मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के, distributing five like, uh, balls into two people. ठीक है, तो बढ़िया बात है फिर तो ये। अगर मैं यहां पे बोल रहा हूं कि मेरे पास में अब एक पार्टीशन है और पांच बॉल्स हैं, तो मैं यहां पे बोल सकता हूं कि मेरे पास में ऑब्जेक्ट्स कितने हैं। मेरे पास में ऑब्जेक्ट्स छह हैं, मेरे पास में छह ऑब्जेक्ट्स हैं और मैं इनके ही अरेंजमेंट स्टडी करना चाहता हूं, इनमें छह ऑब्जेक्ट्स का अरेंजमेंट स्टडी करना चाहता हूं। तो मैं सिक्स फैक्टोरियल एक्सपेक्ट कर रहा था, लेकिन यार उन छह में से तो पांच बॉल्स एक जैसी हैं, तो मुझे इसको फाइव फैक्टोरियल से फर्दर डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा फिर आपका सिक्स के बराबर आपका इसका आंसर निकल कर आ जाएगा। ठीक है, very powerful concept and very interesting also. ठीक है, इसका आंसर कितना हो गया छह। आप यहां पे वैसे सोच सकते थे यार इतना सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है, क्या क्या बनेगा इसके अंदर, जीरो फाइव है ना, जीरो फाइव फिर वन फोर है ना, टू थ्री, ऐसा करते करते सारे लिख दोगे तो आपके इसमें छह केसेस बनेंगे। ठीक है, लेकिन फिर मजा क्या आएगा, है ना, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो मजा आएगा। ठीक है, तो इसलिए यहां पे जो है सीख लिया हमने, अच्छा किया। अब यहां पर आते हैं दूसरे केस के ऊपर कि अगर आप यहां पे तीन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना चाह रहे थे उन्हीं पांच बॉल्स को, तो यहां पर आप क्या चेंज करोगे, क्या माइनर सा चेंज करोगे कि अभी भी यहां पर जो है आपका partition method काम कर जाएगा। ओके, तो एक बार फिर से चमकाने की कोशिश करता हूं जिनको नहीं चमका है, ध्यान से करना, ध्यान से सुनना ये वाला डिस्कशन। अगर आप पांच लाइक बॉल्स को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हो तीन लोगों में, तो आप पहले तो पांचों बॉल्स को लाइन से अरेंज कर दो टेबल के ऊपर, और आप यहां पे दो पार्टीशंस लगा दो। पार्टीशंस क्या हो सकते हैं, दो पेन रख देना, पेंसिल रख देना, बुक रख देना, बीच में कुछ भी रख देना, स्टिक रख देना, ठीक है, कुछ रख दिया हमने, उस चीज को हमने पार्टीशन नाम दिया। <coughs> ठीक है, लेकिन यहां पे पार्टीशन भी कैसे हैं, यहां पे ओरिजिनली थोड़ी थे, ठीक है, हमारे पास में जितने यहां पे ऑब्जेक्ट्स हैं वो तो पांच हैं, जितने लोग हैं वो तीन हैं। यहां पे पार्टीशन तो हमने खुद ने सोचा, तो वैसे इसको क्या बोलते हैं, फिक्टिशियस पार्टीशन। फिक्टिशियस मतलब यहां पर ये हमने खुद से सोचा है ना, ये इमेजिनरी पार्टीशन है जो हम यहां पे सोच रहे हैं अपने आंसर को निकालने के लिए। तो ये भी सारे एक जैसे हैं, ठीक है, ऐसा मत करना कि सर एक जगह तो मैंने पेन रखा, एक जगह मैंने बुक रखी, तो ये दोनों हमारे पार्टीशंस अलग-अलग दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं करना है आपको, ठीक है। These two lines are also identical. तो यहां पर आपका जो कंसेप्ट यहां पे कैरी फॉरवर्ड हो रहा है वो क्या है भाई, सिंपल है, आपको यहां पे अगर तीन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है तो आप दो पार्टीशन लगा दो, मतलब जितने भी लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना होता है उससे एक कम पार्टीशन चाहिए होता है। ये बढ़िया चीज है, जितने भी लोगों में डिवाइड करना है उससे एक कम पार्टीशन आपको चाहिए होता है to actually create your possible arrangement. तो क्या ये पॉसिबल अरेंजमेंट है जहां पर ये पहला वाला पर्सन के पास में एक बॉल जाएगा, दूसरे वाले पर्सन के पास में दो बॉल जाएंगे, तीसरे वाले पर्सन के पास में भी दो बॉल जाएंगी, 1 2 2। Yes, this is a possible arrangement and very valid arrangement. लेकिन यहां पे अब और चेंजेस क्या हो सकते हैं? यहां पर एक चेंज ये हो सकता है कि मैं इस पार्टीशन को यहां भी लगा सकता था। इस केस में क्या आ जाएगा कि इस पार्टीशन के पहले क्योंकि कुछ भी नहीं है तो भाई ये तो स्लॉट जो था फर्स्ट पार्टीशन के पहले वाला जो स्लॉट था वो स्टूडेंट 1 का था, तो स्टूडेंट 1 को इस बार अब इसका मतलब कुछ नहीं मिलने वाला इस अरेंजमेंट में। जो दोनों पार्टीशंस के बीच वाले नंबर ऑफ बॉल्स हैं वो किसको मिलने वाले थे? वो स्टूडेंट 2 को मिलने वाले थे। तो स्टूडेंट 2 को इस बार 3 बॉल्स मिल जाएंगी। और सेकंड पार्टीशन के बाद में किसको मिलने वाली थी? वो यहां पर थर्ड स्टूडेंट को मिलने वाला था, तो वो भी यहां पर क्या हो जाएगा फिर आपके, अ, 2 बॉल्स लेके खुश हो जाएगा। Yes, so there is this particular chance also जहां पर किसी एक स्टूडेंट को, अ, ये मिला ही नहीं। क्या नहीं मिला? कोई भी यहां पर जो है बॉल नहीं मिला, क्योंकि हम यहां पे विदाउट रिस्ट्रिक्शन ही सारे केसेस ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहां पर डिस्कस हम कर सकते हैं उस बच्चे का डाउट जो यहां पे पूछ रहा था कि सर यहां पे हम गैप मेथड का इस्तेमाल क्यों नहीं कर सकते। हम यहां पर बॉल्स अगर अरेंज की हुई है तो उनमें गैप्स लेकर हम दो पार्टीशंस को क्यों नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि गैप मेथड में आप कभी भी दोनों, अ, चीजों को सेम गैप में नहीं डालते हो। जबकि यहां पर ऐसा हो सकता है कि दो पार्टीशंस, दो सेम पार्टीशन, दो सेम बॉल्स के बीच में आ गए, ठीक है। तो यहां पर ऑलरेडी आपके पास में एक पार्टीशन है, दूसरा पार्टीशन भी यहीं आ गया। This is a possibility. Why is this a possibility? Why is this a possibility जहां पर दोनों के दोनों पार्टीशंस वहीं पे पड़े हुए हैं? क्योंकि दोनों पार्टीशंस के बीच में जो नंबर ऑफ बॉल्स होती है वो इंडिकेट करता है कि स्टूडेंट 2 को कितनी बॉल्स मिलेंगी। तो इस बार क्योंकि दोनों पार्टीशंस के बीच में कोई भी बॉल नहीं है, ये इंडिकेट कर रहा है कि स्टूडेंट 2 को इस बार कुछ नहीं मिलेगा। इसके पहले जो मैंने आपको केस बताया था उसके अंदर स्टूडेंट 1 को कुछ नहीं मिल रहा था। सो, अगर मैं ये वाला केस भी गिनना चाहता हूं which is a valid case and I do want to count it, तो उस केस में अगर मैं गैप मेथड इस्तेमाल करूंगा तो ये मेरे आंसर्स में काउंट नहीं होगा। पॉइंट समझ में आ रहा है? मुझे इनको भी अपने आंसर्स में काउंट करना है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, यहां पर हम इनको इंडिपेंडेंट ऑब्जेक्ट्स मान रहे हैं। अगर मेरे पास में 5 लाइक ऑब्जेक्ट्स हैं और 3 लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है तो मैं यहां पे 2 पार्टीशंस इस्तेमाल करूंगा। 5 ऑलरेडी ऑब्जेक्ट्स हैं, 2 पार्टीशंस आपने खुद ने सोचे, तो टोटल ऑब्जेक्ट्स कितने हो गए? टोटल ऑब्जेक्ट्स आपके पास में 7 हो गए। 7 ऑब्जेक्ट्स के अरेंजमेंट से ही आपके यहां पे अलग-अलग आंसर जनरेट हो रहे हैं ना। आप जितने अलग-अलग तरीके से यहां पे पार्टीशन प्लेस करने की सोच रहे हो उतने ही आपके अलग-अलग पॉसिबिलिटीज जनरेट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं।
उसी से तो पॉसिबिलिटी जनरेट हो रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब इनके अरेंजमेंट का ही काउंटिंग मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर मैं 7 ऑब्जेक्ट्स यहां पे देख रहा हूं तो 7 फैक्टोरियल तो ठीक है, लेकिन इनमें से 5 ऑब्जेक्ट्स आपके एक जैसे हैं ना, 5 बॉल्स आपके लाइक है, वो तो क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो आपको यहां पे 5 फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा, है ना, अरेंजमेंट्स काउंट करने के लिए। और वैसे यहां पर आपने जो 2 पार्टीशंस बनाए हैं वो भी आपके लाइक पार्टीशंस हैं, है ना, ऐसा आपको याद रखना है हमेशा कि आपके पार्टीशंस भी लाइक हैं, तो आपको यहां पे जितने पार्टीशंस है उतने फैक्टोरियल से भी फर्दर डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो यहां से आपका आंसर कितना हो जाएगा, 7 फैक्टोरियल अपॉन 5 फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल। यहां से आप ये देख सकते हो कि आपका यहां पे एनसीआर टाइप का कुछ तो फॉर्मूला जनरेट हो सकता है। <clears throat> जैसे कि इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं सेवन सी टू लिख सकता हूं, और इसको क्या लिख सकता हूं, इसको मैं सिक्स सी वन लिख सकता हूं। Seven C two six C one. अगर आप यहां पे ध्यान से देखो तो नंबर्स में यहां पे कुछ तो, अ, जो है सिमिलैरिटी है। ये जो नीचे वाला नंबर है ये जितने लोग हैं उससे एक कम है। ये जो नीचे वाला नंबर है, है ना, आर्क वाले लोकेशन पे जो नंबर है वो नंबर ऑफ लोग, नंबर ऑफ पीपल से एक कम है, ठीक है। देखो ऊपर भी यहाँ पे नंबर ऑफ पीपल यहाँ पे 2 थे तो यहाँ पर ये नीचे 1 आया था। और ये जो ऊपर वाला इंडेक्स है, अपर इंडेक्स है एन, वो क्या है, वो बेसिकली आपके पास में, अ, जो सम है किसका, जितने लोग हैं और जितने आपके पास में यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स हैं उनका जो सम है उससे एक कम है। वो एक कम क्यों है, क्योंकि पार्टीशन एक कम हम लेते हैं, ठीक है। तो यहां पे लॉजिकली हमने सब कुछ समझ लिया, लेकिन आपको अगर डायरेक्टली आगे से अगर फॉर्मूला लिखना है तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला भी यहां पे जो है इमेजिन कर सकते हो, but I am never in favour of formulas, that's why I am not giving it out right away कि भाई यहाँ पे N plus R minus one C R कर लेना तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। आप ऐसा कुछ यहाँ पे खुद से अगर पढ़ रहे हो तो बढ़िया बात है, बट अदरवाइज यहाँ पे ये आइडिया मुझे अच्छा लगता है कि भाई कितने ऑब्जेक्ट से लाइन से अरेंज करो, कितने पार्टीशन चाहिए, तो आपको टोटल ऑब्जेक्ट्स पता चल गए, है ना। ये ज्यादा अच्छा लगता है मुझे रादर देन दिस, क्योंकि ये लिखने के बाद में ये तो मैं कभी भी लिख ही सकता हूं ना। ये लिखना आ गया कि नहीं आपको, पहले ये देख लो, ठीक है। आपका इसमें 7 ऑब्जेक्ट्स हैं, उनमें से लेकिन 5 एक जैसे हैं और 2 एक जैसे हैं, खत्म, ठीक है। <clears throat> जितने अलग-अलग तरीके से आप यहाँ पे बॉल एंड स्टिक को अरेंज कर सकते हो उतने अलग-अलग तरीके से आपके यहाँ पे आंसर्स जनरेट हो सकते हैं, समझे। Lower index is equal to the partition, yes, ऐसा भी आप बोल सकते हो बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे, अ, आपका जो लोअर इंडेक्स है वो नंबर ऑफ लोगों से एक कम है। वो रीजन ही उसका ये है कि हम यहाँ पे पार्टीशन एक कम लेते हैं। So this is how we do distribution of like objects, simple एकदम, ठीक है। तो ट्राई करते हैं एक क्वेश्चन यहाँ पे सिंपल वाला एकदम, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या निकल कर आना चाहिए, एकदम oral. Find the number of ways of distributing 10 mangoes among 3 students, same सवाल एकदम, है ना। जल्दी बताओ एबीसीडी में से क्या आंसर आना चाहिए आप लोगों का। Find the number of ways of distributing 10 mangoes among 3 students without any restriction, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप यहां पे हो सकता है 10 के 10 एप्पल किसी एक स्टूडेंट को ही थमा दो, बाकी दोनों को 0 0 दे दो, ये भी हो सकता है, ठीक है। क्या आंसर आना चाहिए इसका, जल्दी करें सारे बच्चे।
नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स गिनना होता है बेटा। एक बच्चा पूछ रहा है सेवन फैक्टोरियल क्यों आएगा? जितने आपको ऑब्जेक्ट्स दिख रहे हैं उतना आपको वहां पे फैक्टोरियल लिखना पड़ेगा ना, उतने ऑब्जेक्ट्स का अरेंजमेंट करना चाहते हो आप। कितने ऑब्जेक्ट्स का अरेंजमेंट करना चाहते हो? यहाँ पे जितने भी पार्टीशंस लगाए हैं, जितने भी आपका उसमें मैंगोज हैं, उनका अरेंजमेंट करना चाहते हो। Yes, B is the correct answer, बहुत बढ़िया। तो हमारे पास में क्या है, हमारे पास में यहाँ पे दस मैंगोज है। सबसे पहले उनको लाइन से लिखो, लाइन से अरेंज कर दो। तो हमने दस के दस को लाइन से अरेंज कर दिया। अब हम क्या बोल रहे हैं कि हमें तीन स्टूडेंट में डिवाइड करना है ना। अच्छा, हमें तीन स्टूडेंट में डिवाइड करना है, मतलब यहाँ पे हम पार्टीशन दो लगाएंगे, कहीं तो आएंगे ना। ऐसे ही just for the sake of convenience मैंने यहाँ पे इन दो लोकेशन पे वो मार्क कर दिए, वो कहीं पर भी जा सकते हैं। अब मैं सोच रहा हूं कि this is one of the possible scenario, है ना, थ्री टू एंड जितने भी है ना पांच, three two five, this is one of the correct answers कि पहले वाले स्टूडेंट को यहाँ पे तीन जाएगा, दूसरे वाले को दो जाएगा, तीसरे वाले को पांच मिलेंगे। But now this is just one of the possibility. How can I arrange these further so that मेरे पास में अलग-अलग आंसर जनरेट हो जाए? तो वो लिखने का तरीका क्या है यहाँ पे, वो हम लिख सकते हैं यहाँ पे कि भाई टोटल ऑब्जेक्ट्स कितने हो गए, दस मैंगोज पहले से थे, दो मैंने पार्टीशन इंट्रोड्यूस कर दिए, तो मेरे पास में बारह ऑब्जेक्ट्स हो गए ना। तो बारह ऑब्जेक्ट्स को अगर मैं लीनियरली अरेंज करना चाहता हूं तो ट्वेल्व फैक्टोरियल आना चाहिए था, लेकिन क्योंकि उसमें से दस मैंगोज एक जैसे हैं तो हम यहाँ पे टेन फैक्टोरियल से डिवाइड करेंगे, और दो पार्टीशन एक जैसे हैं तो हम टू फैक्टोरियल से फर्दर डिवाइड करेंगे, which can then be also seen as twelve C two. ठीक है, इसी चीज को अगर आप लिखोगे तो ट्वेल्व सी टू भी लिख सकते हो। तो हमने यहाँ पे दोनों ही क्वेश्चन कर लिए बच्चों, एक हमने आइसक्रीम वाला क्वेश्चन किया है और एक हमने मैंगो वाला क्वेश्चन किया है। ठीक है, यस, एक हमने आइसक्रीम वाला क्वेश्चन किया है जिसके अंदर आइसक्रीम डिस्टिंक्ट थी, एक हमने मैंगो वाला क्वेश्चन किया है जिसके अंदर मैंगो सारे अलाइक हैं। एक के अंदर हम यहाँ पे एक एक करके जो है आइसक्रीम डिस्ट्रीब्यूट करना स्टार्ट करते हैं, दूसरे के अंदर हम मैंगोज पहले अरेंज करते हैं और उनके बीच में पार्टीशंस लगाते हैं। अब क्या होगा अगर मेरे पास में कुछ एक जैसे होंगे और कुछ अलग-अलग होंगे तो यहां पे अगर सर कॉम्बिनेशन आ गया तो, है ना, so let us try to do that also, let us try to do that also, है ना। ये वाला क्वेश्चन पढ़ के देखना यहां पे कॉम्बिनेशन हो रहा है क्या। Find the number of ways of distributing 10 mangoes, 6 apples and 4 bananas among 3 students such that every student gets at least 1 mango. अब यहां पे दो चीजें गड़बड़ हैं, है ना। इसके पहले हमारे पास में ये भी कंडीशन कभी लिखी हुई नहीं आई थी सच that वाली, है ना। सच that लगा दिया मतलब यहां पे जो है इसने थोड़ा एक्स्ट्रा दिमाग लगा दिया है क्वेश्चन बनाने में। क्वेश्चन बनाने में एक्स्ट्रा दिमाग लगाया मतलब यहां पर हमें सॉल्यूशन निकालने में भी एक्स्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा। ठीक है, every student gets at least one mango, भाई कम से कम एक मैंगो तो सबको मिलना ही चाहिए, इस बात का भी आप ध्यान रखो, है ना। ऐसा मत करना कि, आ, आप जो है बस डिस्ट्रीब्यूट करते जा रहे हो और कोई एक बच्चा है जिसको आम मिला ही नहीं है ना, आम क्योंकि सबको पसंद है तो हर एक बच्चे को कम से कम एक आम तो मिलना चाहिए, ऐसा ऑलरेडी वहां पे इंस्ट्रक्शन था, कहाँ पे था पता नहीं, हॉस्टल में होगा किसी स्कूल के, बट है ऐसा कुछ। ओके, How, how can we think of this? हाँ, तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे यहाँ पर जो है माइनस वन वाला ऑप्शन देख के जो है उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, क्योंकि, अ, एटलीस्ट वन वाला जो हमने यहाँ पे लास्ट लेक्चर में डिस्कशन किया था उसके अंदर हमने माइनस वन किया था, ठीक है, बट, uh, वो सही थॉट नहीं है, ठीक है। D is not the correct answer, D is not the correct answer. और बहुत सारे बच्चे यहाँ पर जो हैं अभी फिर से बहक रहे हैं। यहाँ पर आपके पास में कितने, अ, टोटल ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, हमारे पास में टोटल ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे ट्वेंटी हैं, हमारे पास में टोटल ट्वेंटी ऑब्जेक्ट्स हैं और हम तीन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो क्या हमारा ए आंसर आना चाहिए? नहीं, हमारा ए आंसर भी नहीं आना चाहिए, ठीक है। Alright, so this is a good question, this is a good question, this actually teaches you कि आपको, अ, मल्टीपल फंडे जो आपको पढ़ाए जा रहे हैं उनको एक ही क्वेश्चन में अप्लाई करते आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। क्योंकि यहां पर जो मैं करने वाला हूं वो अल्टीमेटली फिर से लगाऊंगा तो partition method. यार इतना अमेजिंग मेथड हमने पढ़ा है, उसको गिव अप क्यों करेंगे हम, तो करेंगे तो इसको partition method से। लेकिन partition method लगाने में रिस्ट्रिक्शन क्या है उसको भी देख लो यहां पे ध्यान से। partition method लगाने में दो रिस्ट्रिक्शन है। पहली रिस्ट्रिक्शन तो ये कि भाई आपके पास में सारे के सारे लाइन से जो ऑब्जेक्ट्स रखे हुए एक जैसे दिखने चाहिए शक्ल में, अलाइक ऑब्जेक्ट्स होना चाहिए। यहां पे आप बोल रहे हो आपके पास में मैंगोज भी है, एप्पल्स भी है, बनानास भी है, लाइन से रखोगे तो सारे अलग-अलग दिखेंगे फिर तो, या कुछ एक जैसे दिखेंगे कुछ अलग-अलग दिखेंगे, तो यहां पे इसका मतलब partition method फेल हो रहा है। दूसरा partition method का प्रॉब्लम क्या है कि हम यहां पे सारे के सारे अरेंजमेंट्स देखते हैं मैंगोज और पार्टीशन के। मैंगोज और पार्टीशन के अगर मैं सारे के सारे अरेंजमेंट देखने की कोशिश करता हूं तो इसके अंदर जीरो वाले अरेंजमेंट भी जनरेट होते हैं जहां पर पार्टीशंस पास पास आ गए, ठीक है। तो यहां पे, अ, जीरो वाले सॉल्यूशंस भी जनरेट हो सकते हैं, जबकि आपको अगले वाले क्वेश्चन में दिया हुआ है कि आपको कम से कम एक एक मैंगो तो हर एक बच्चे को पकड़ाना है ही। इसका आंसर निकल कर आएगा सी, है ना। यहां पे केसेस नहीं बनाने पड़ेंगे यहां पर आपको, लेकिन स्टेप बाय स्टेप डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, आप अगर यहां पे इसको प्रैक्टिकली सोचोगे तो आपको यहां पे आंसर निकालने में कभी भी दिक्कत नहीं होने वाली है। <clears throat> सोच के देखो यहां पे प्रैक्टिकली कि आप अगर अभी ये सुन के आए हो कि आपको लाइन से अरेंज करके पार्टीशन लगाने से फायदा होता है, ठीक है, और आपको ये लग रहा है कि यार लाइन से अगर मैं अब मैंगोज, एप्पल्स और बनानाज अरेंज करूंगा तो टेंशन हो जाएगी, तो भाई आप इनको अलग-अलग टेबल पे अरेंज कर लो ना। आप एप्पल्स, मैंगोज और बनानाज को अलग-अलग टेबल पे अरेंज कर लो, बनानाज को अलग से डिस्ट्रीब्यूट कर देना तीन स्टूडेंट्स को, एप्पल्स को अलग से कर देना, मैंगोज को अलग से कर देना। पॉइंट समझ में आ रहा है? फर्स्ट प्रॉब्लम, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। यहां पर ये जो, अ, डिस्टिंक्ट वाला प्रॉब्लम था वो यहां पे सॉल्व हो गया। मैं यहां पे स्टेप बाय स्टेप करूंगा। मैं सबसे पहले मैंगोज का डिस्ट्रीब्यूशन करूंगा, फिर मैं एप्पल्स का करूंगा आराम से, फिर मैं बनानास का डिस्ट्रीब्यूशन करूंगा, और फिर मैं यहां पे बोलूंगा कि क्योंकि मैं यहां पे एक के बाद एक कर रहा हूं तो मैं इन चीजों को मल्टीप्लाई करना चाहता हूं, ठीक है।
ऑल राइट, लेकिन अब यहाँ पे दूसरा प्रॉब्लम अभी भी खत्म नहीं होता है। यहाँ पर अगर मैं मैंगोज का डिस्ट्रीब्यूशन करूँगा partition method की मदद से, then in that case, uh, partition method मुझे वो भी आंसर निकाल के दे देगा जब किसी एक बच्चे के पास में कोई भी मैंगो नहीं पहुँच पाया। partition method जीरो वाले आंसर्स भी निकाल के आपको देता है। कभी-कभी हमें अच्छे लगते हैं, कभी-कभी ऐसे केसेस आते हैं जहाँ पर हमें अच्छे नहीं लगते। तो इसका तोड़ क्या हो सकता है? इसका तोड़ यह हो सकता है कि भाई आप यहाँ पे एक एक मैंगो पहले सबको पकड़ा दो ना। आपको क्या चाहिए? क्वेश्चन बोल रहा है कि भाई एक एक मैंगो जो है सबके पास में होना चाहिए, ठीक है। गया एक एक मैंगो सबको दे दिया तो तीन मैंगो हमारे कम हो गए। पॉइंट समझ में आ रहा है, ठीक है। आपने टेबल पे अरेंज किए थे, आपने कंडीशन देखी, आपने बोला भाई यहाँ पे गलती नहीं होना चाहिए, ऑलरेडी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन है कि एक एक मैंगो सबको मिलना चाहिए। लिटरली एक एक मैंगो उठा के आप सारे बच्चों को पहले ही दे दो। अब आप फ्री हो ना partition method अप्लाई करने के लिए, तीन बार अप्लाई करो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास में यहाँ पे बचे कितने हैं? हमारे पास में सेवन मैंगोज बचे हैं और सेवन मैंगोज को मुझे डिस्ट्रीब्यूट करना है कितने लोगों में? मुझे डिस्ट्रीब्यूट करना है तीन स्टूडेंट्स में। तो मैं कितने पार्टीशन अप्लाई करने की सोचूँगा? मैं यहाँ पे दो पार्टीशन अप्लाई करने की सोचूँगा, ठीक है। और इसका आंसर कैसे निकल कर आएगा फिर? आ, मेरे पास में है टोटल सेवन ऑब्जेक्ट्स, है ना, क्योंकि तीन तो ऑलरेडी गए, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ठीक है। सेवन मेरे पास में मैंगोज है लेकिन दो पार्टीशंस हैं, ठीक है। सो कितना हो जाएगा ये? नाइन ऑब्जेक्ट्स हो जाएँगे, लेकिन उन नाइन ऑब्जेक्ट्स में से सेवन मैंगोज एक जैसे हैं और दो पार्टीशंस एक जैसे हैं। तो ये जो मैंने लिखा है ये है distribution of mangoes as per the given condition. And then मैं क्या करूँगा, मैं एप्पल्स को अब डिस्ट्रीब्यूट कर लेता हूं, कोई टेंशन नहीं है। तो मेरे पास में यहाँ पे फिर से, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन मुझे करना है, अ, तीन लोगों में, तो दो पार्टीशंस में अप्लाई करूँगा। कितने एप्पल्स है मेरे पास में? एक दो तीन चार पाँच छह, छह एप्पल्स है मेरे पास में, ठीक है। तो टोटल ऑब्जेक्ट्स कितने हो गए? आठ ऑब्जेक्ट्स हो गए। तो आठ ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करने के लिए एक फैक्टोरियल आना चाहिए था, लेकिन उसमें से छह एक जैसे हैं और दो एक जैसे हैं। और वैसे ही आप यहाँ पे फिर बनानास के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी सेम काम करोगे। आप यहाँ पे देखोगे कि आपके उसमें चार बनानास है लेकिन दो पार्टीशंस हैं, तो आपके इसमें टोटल छह ऑब्जेक्ट्स हो गए। तो छह ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करने के तरीके सिक्स फैक्टोरियल होने चाहिए थे, लेकिन उसमें से चार ऑब्जेक्ट्स एक जैसे हैं और दो पार्टीशंस आपके एक जैसे हैं। खत्म बात। तो ये आपका आंसर होना चाहिए। अब इस चीज को आप नाइन सी टू, इस चीज को आप एट सी टू, इस चीज को आप सिक्स सी टू लिख सकते हो और यही आपका यहां पे फाइनल आंसर भी है। पॉइंट पकड़ में आ गया सर बच्चों को? Yes, okay, alright. So अगर आपको, अ, ये पर्टिकुलर आइडिया क्लियर हो गया है, then, uh, we can actually discuss few questions जो आपको, uh, रेफरेंस बुक में दिखाई देते होंगे। आपने अगर यहाँ पे थोड़ा आगे बढ़ने की कोशिश की होगी तो आपको बहुत सारे इक्वेशन सॉल्विंग वाले क्वेश्चन नजर आते हैं, ठीक है। इंटरेस्टिंग थिंग इज कि अभी जो हमने यहाँ पे partition method पढ़ा है, That same partition method can be used to solve such equation वाले क्वेश्चन, जहां पे बच्चा आज यहां पर बोल रहा था कि सर हम वो एक्सपोनेंट वाले मेथड पढ़ने वाले हैं क्या? नहीं, आज के लेक्चर में नहीं पढ़ने वाले हैं, लेकिन उस तरह के दिखने वाले क्वेश्चन जरूर हम करेंगे जिसमें एक्सपोनेंट मेथड आपको रेफरेंस बुक में लगा के बताई जाती है और वो बहुत ही यूजलेस अप्रोचेस होती हैं। ठीक है, क्यों हम करेंगे ऐसा मेहनत वाला काम जब हमारे पास में इतना अमेजिंग विजुअलाइजेशन वाला तरीका है? पार्टीशन लगाओ, आंसर निकालो। ठीक है, let me just, uh, tell you कि किस तरह के क्वेश्चंस बेसिकली हम यहाँ पे अब करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप अब फिर से जो देख रहे हो वो क्या है, एप्लीकेशन ऑफ partition method. ठीक है, partition method का बेसिक आइडिया हमने समझ लिया कि ये किसके लिए काम आता है, ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लाइक ऑब्जेक्ट्स के लिए काम आता है। लेकिन आपको यहाँ पे कई बार क्वेश्चन फ्रेम किया जाता है इक्वेशन के फॉर्मेट में। ठीक है, कि आप इक्वेशन को अगर सॉल्व करने की कोशिश करते हो तो आपके उसमें कितने डिफरेंट टाइप के सॉल्यूशंस जनरेट हो सकते हैं, कितने ट्रिपलेट्स जनरेट हो सकते हैं, कितने डबलेट जनरेट हो सकते हैं, इस टाइप के आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, so let me just, uh, take one simple example ताकि आपको एग्जैक्ट लैंग्वेज भी पता चले कि क्या पूछी जाती है। So find the number of non negative integral solutions of the equation x plus y plus z is equal to 10। Okay, ये आपका सवाल है, find the number of non negative integral solutions of the equation x plus y plus z is equal to 10। पहले तो इसका मतलब समझते हैं अच्छे से। ठीक है, अगर इसका मतलब हम अच्छे से समझ जाएंगे तो आगे वाले क्वेश्चंस में भी हमें थोड़ा सा फायदा होगा, अ, क्योंकि आगे आने वाले क्वेश्चंस में थोड़ा ये इक्वेशन धीरे-धीरे खराब होते जाएगा। ठीक है, अभी ये सबसे सिंपल वाला इक्वेशन है, बहुत बढ़िया, यस। सेवनटीन सी टू क्यों नहीं, हाँ वो सोचो उसके बारे में, सेवनटीन सी टू क्यों नहीं। ओके, हाँ, तो यहां पर हम सबसे पहले इस पर्टिकुलर चीज को समझ लेते हैं कि भाई ये नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन, इस टाइप का कुछ ना कुछ लिखा हुआ आपको डेफिनेटली मिलेगा इक्वेशन वाले क्वेश्चंस में। ये यहां पर ये बताना चाहता है कि हमारे पास में पहली बात तो इंटीग्रल सॉल्यूशंस आना चाहिए, है ना, 1 2 3 4, लेकिन यहां पे आपको नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस इंक्लूड नहीं करना है, माइनस वन माइनस टू, अदरवाइज तो यहां पे भाई कुछ अंत ही नहीं है इसका, है ना। X plus y plus z is equal to 10 अगर मुझे करना है तो भाई एक बार मैं, अ, एक्स को 10 कर देता हूं और y को मैं 1 और इसको माइनस वन, फिर y को 2, इसको माइनस टू, y को 3, इसको माइनस थ्री, इसको 10 ही रखा है मैंने। तो ऐसे तो सॉल्यूशन तो कितने भी हो सकते हैं, x plus y plus z equal to 10 के तो कितने भी सॉल्यूशन हो सकते हैं। लेकिन जैसे मैं यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन लगा रहा हूं कि नहीं नॉन नेगेटिव, अ, इंटीग्रल सॉल्यूशंस मुझे चाहिए, तो अब यहाँ पे इतने सारे केसेस नहीं बनेंगे, कुछ लिमिटेड यहाँ पे हमारे पास में ऑप्शंस क्रिएट हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास में कौन सा ऑप्शन क्रिएट हो सकता है, बिल्कुल सिंपल वाला अगर मैं यहाँ पे सोचूं तो हमारे पास में 3 3 और 4 क्रिएट हो सकता है, है ना, 3 3 एंड 4। लेकिन यहाँ पे जो दूसरा सॉल्यूशन है that can also be 3 4 and 3, ये दोनों अलग-अलग केसेस हैं, ये दोनों अलग-अलग केसेस है क्योंकि एक के अंदर z की वैल्यू 4 है, एक के अंदर y की वैल्यू 4 है। पॉइंट समझ में आ रहा है? वैसे ही हमारे पास में एक सॉल्यूशन हो सकता है 0 0 10, but we can also have a solution, uh, 10 0 0। ठीक है, तो यहाँ पे, uh, यहाँ पर इसका मतलब ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, किस, uh, किस वेरिएबल को कौन सा, uh, बेसिकली नंबर प्रोवाइड किया जा रहा है, कौन सा नंबर किसको मिल रहा है, वो यहाँ पे अलग-अलग सिनेरियो जनरेट करेगा। ठीक है, ये भी आपके वैलिड सिनेरियोज हैं, ये भी आपके वैलिड सिनेरियोज हैं, और ये सारे डिस्टिंक्ट वैलिड सिनेरियोज हैं। हमें इन सभी को काउंट करके बताना है। जब मैं कहता हूं नॉन नेगेटिव तो उसके अंदर जीरो वाले आंसर्स हमें चाहिए होते हैं, नॉन नेगेटिव के अंदर जीरो हमको चाहिए होते हैं। ठीक है, तो आप अगर यहां पे ध्यान से देखोगे तो क्या ये practically distribution of 10 mangoes among 3 students ही तो है। क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि मेरे पास में 10 मैंगोज थे, स्टूडेंट 1 को 3 मैंगो दे दिए, स्टूडेंट 2 को 3 मैंगो दे दिए और स्टूडेंट, अ, अ, 3 को मैंने 4 मैंगोज दे दिए। यहां पर इवन दो क्वेश्चन जो है इक्वेशन के फॉर्मेट में फ्रेम्ड है, लेकिन हमने जिस तरीके से यहां पे अपने फंडे को पकड़ा है, ठीक है, ये एग्जैक्टली वैसा ही क्रिएट किया जा सकता है क्वेश्चन, हम इसको वैसे ही क्वेश्चन मान सकते हैं। और जैसे ही हम ये बोलेंगे कि यार ये तो 10 मैंगोज को 3 स्टूडेंट्स में डिवाइड करवाने की बात कर रहा है विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, ये जो लिखा हुआ होता है इसको क्या बोलते हैं, विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन। तो यहां पे हमारा जो फेवरेबल सिनेरियो है ना, उसमें वेरिएबल के ऊपर कंडीशन क्या होती है वो भी हम लिख लेते हैं। हमारा x non negative integral value है, मतलब x की वैल्यू कैसी है, ग्रेटर देन और इक्वल टू 0। Y की वैल्यू भी कैसी है, नॉन नेगेटिव इंटीग्रल, मतलब वो भी कैसा है, ग्रेटर देन और इक्वल टू 0, और z भी कैसा है, ग्रेटर देन और इक्वल टू 0। इसलिए यहां पे 0 वाले भी इंक्लूड करना है और ग्रेटर वाले भी आपको आंसर्स इंक्लूड करना है। जब भी आपके इक्वेशन सॉल्विंग में ये इनइक्वालिटी आपको दिखाई देगी, मतलब आप यहां पे बिंदास अपने क्वेश्चन को मैंगोज के डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे आपने बोला मैंगोज के डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट करना है, आपके यहां पे आंसर आ जाएगा ट्वेल्व सी टू। यस, क्योंकि आप क्या बोलोगे, 10 मैंगोज लाइन से अरेंज करो, 3 लोगों में डिवाइड करना, 2 पार्टीशन लगाओ, ठीक है, तो आपके उसमें टोटल ऑब्जेक्ट्स कितने हो गए, है ना, 10 आपके पास में मैंगोज हो गए, आपके उसमें 2 पार्टीशंस हो गए, तो उनको अरेंज कर लो, अरेंज करने पे जो होगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे 12 factorial upon 10 factorial 2 factorial which is same as twelve C two, ठीक है, A R R, all right, all right. So हमारे पास में ट्वेल्व सी टू इसका आंसर निकल कर आ रहा है, which is exactly the same answer जो हमने इसके पहले किया था। और रीजन भी यही था इस सवाल को लेने का कि आपको रिलेट करते आए कि हमारे पास में यार ये तो वही क्वेश्चन है, बस दिखने में अलग है, इक्वेशन के फॉर्मेट में पूछ लिया, लेकिन अभी भी करवा क्या रहा है ये।
अल्टीमेटली ये अभी भी वही करवा रहा है ना, दस मैंगोज को ही डिस्ट्रीब्यूट करवा रहा है। ऑलराइट, ग्रेट, बहुत ही बढ़िया बात है। तो क्या हम अब इसी नॉलेज को आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल वैसा ही दिख रहा है, लेकिन यहां पे कंडीशन चेंज हो गई। Find the number of positive integral solutions of the equation x plus y plus z is equal to ten. जल्दी से बच्चे यहां पे लाइव चैट में मुझे आंसर निकाल के बताओ क्या आंसर आएगा इसका। दो पार्टीशन इसलिए हुआ बेटा क्योंकि, अ, तीन आपके वेरिएबल्स हैं ना, एक्स वाई जेड, तो वो तीन लोग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तीन लोगों में अगर आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है तो दो पार्टीशंस हैं। हाँ, टाइम तो थोड़ा सा ऊपर हो गया है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे एक ही लेक्चर के अंदर आपको इक्वेशन सॉल्विंग के वेरिएशंस बता देता हूँ, ताकि अगले वाले लेक्चर में, मतलब हमारे डीपीपी सेशन में हम और भी क्वेश्चंस कर पाएंगे। नाइन सी टू आंसर होना चाहिए इसका। नहीं, बहुत सारे बच्चे eleven C two, eleven C, C two के साथ में जा रहे हैं शायद। ओके, I guess इसका आंसर नाइन सी टू होना चाहिए। नाइन सी टू वाले बच्चे सही हैं यहाँ पे, I guess, ठीक है। यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस। तो पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस में अब जीरो इंक्लूड नहीं करना है आपको। तो क्या ये फिर से क्वेश्चन वैसा ही है जैसा हमने इसके पहले किया है? हमने क्या बोला था एक बार कि भाई हर एक बच्चे को कम से कम एक एक मैंगो तो मिलना ही चाहिए। क्या ये भी वैसे ही कुछ बात कर रहा है? आपको अगर यहाँ पे पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन चाहिए, भाई पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन स्टार्ट कहां से होता है? वन से स्टार्ट होता है। मतलब आपको यहाँ पे वन वन एट चल जाएगा, आपको यहाँ पे वन टू सेवन भी चल जाएगा। यहां पर वन इंक्लूड हो रहा है तो आपको चलता है, जीरो इंक्लूड हुआ हुआ आपको नहीं चलेगा। तो हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पे, यार पहले इनको क्या करो, एक एक वन तो दे ही दो, है ना। हम अपनी इक्वेशन ही चेंज कर लेते हैं थोड़ी सी। हम क्या बोलते हैं यार, एक एक वन तो हमने दे दिया, यहाँ पे जो है दस में से अब मेरे पास में ना सात ही मैंगोज बचे हैं, मेरे पास में सात ही मैंगोज बचे हैं। अब मैं ना इसको विदाउट रिस्ट्रिक्शन सॉल्व कर देता हूं। ये रफ थॉट है हमारा, विच इज एब्सोल्युटली राइट। और अगर मैं यहाँ पे बेसिकली दो पार्टीशंस इमेजिन कर रहा हूं, है ना, सात ऑब्जेक्ट्स हैं, दो पार्टीशंस हैं, तो मेरे पास में यहाँ पे टोटल नाइन ऑब्जेक्ट्स हो जाएंगे। सो नाइन सी टू इसका आंसर हो जाएगा। अभी जो हमने यहाँ पे फंडे पढ़े हैं उसकी मदद से यहाँ पे ओरली हमने इसका आंसर निकाल के बता दिया, लेकिन ये जो हम कर रहे हैं इसको थोड़ा सा और एक सिस्टमेटिक फ्लो में जनरेट करेंगे सॉल्यूशन को, तो आगे आने वाले क्वेश्चंस में हेल्प मिलेगी, इसलिए हम यहाँ पे इस क्वेश्चन में, अ, वो चेंजेस कर रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज इसका आंसर नाइन सी टू कैसे निकल रहा है हमें समझ में आ गया ना कि हमने पहले ही एक एक जो है एक्स वाई जेड को पकड़ा दिया। अब उसके बाद में किसी को अगर कुछ नहीं भी मिलता है तो भी उसके पास में एक तो वन है ही ना, तो यहाँ पे जीरो सॉल्यूशन तो नहीं आ सकता ना, मतलब यहाँ पे पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन नहीं आएगा। तो हमने यहाँ पे सात को ही डिवाइड कर दिया तीन लोगों में, तो सात को तीन लोगों में डिवाइड किया तो नाइन सी टू हमारा आंसर आ गया, ठीक है। ऑलराइट, तो अब इसको लिखने का अच्छा तरीका क्या होता है? अच्छा तरीका यह होता है कि जैसे ही हमारे पास में इससे डिविएट होने वाली चीजें आती हैं, नॉन नेगेटिव बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा कंडीशन है, क्योंकि इस कंडीशन में हमारा partition method डायरेक्टली वर्क करता है। तो कभी भी ये कंडीशन अगर डिविएट हो रही होगी तो हम क्या करेंगे, हम अपने, अ, सब्स्टिट्यूशन स्टेप का इस्तेमाल करेंगे ताकि हम उस तरह के कंडीशन पे पहुँच पाए। वो कंडीशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है to actually, uh, use the partition method. ठीक है, तो मैं क्या बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि आपके पास में इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में जो कंडीशन गिवन है वो क्या है कि x should be greater than और equal to 1, y should be greater than और equal to 1, z should be greater than और इक्वल टू 1। पॉजिटिव इंटीग्रल का यही मतलब होता है। तो मैं क्यों ना इसके अंदर एक छोटा सा चेंज ये करूँ कि x के प्लेस में 1 प्लस टी वन डाल दूँ, y के प्लेस में 1 प्लस टी टू डाल दूँ और z के प्लेस में 1 प्लस टी थ्री डाल दूँ, where t1 can be greater than or equal to 0, t2 can be greater than or equal to 0 and t3 also can be greater than or equal to 0. सोच के देखो एक बार, अगर t1 की वैल्यू में एक ऐसे इंटीजर की वैल्यू सोच रहा हूँ जो 0 या 0 से बड़ा है, तो अगर आप उसके अंदर 1 ऐड करोगे तो x का वैल्यू अगर 1 ऐड करके निकल रहा है तो क्या आपके पास में जो आंसर निकल कर आएगा वो हमेशा पॉजिटिव इंटीग्रल आंसर होगा क्या? क्योंकि worst come worst come worst scenario में t1 का वैल्यू 0 होगा। t1 का वैल्यू अगर 0 भी हो जाता है वर्स्ट सिनेरियो में तो भी x को 1 तो मिल ही रहा है ना कम से कम। ठीक है, तो हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन वाला जो एक स्टेप है वो एड ऑन यहाँ पे करते हैं। अगर हम ये सब्स्टिट्यूशन यूज करेंगे हमारे, अ, ओरिजिनल इक्वेशन में तो हमारे पास में इक्वेशन क्या बनेगी, हमारे पास में इक्वेशन आ जाएगी 1 plus T one plus 1 plus T two plus 1 plus T three is equal to 10। ठीक है, तो अब यहाँ से बन तो वही रहा है ना, T one plus T two plus T three is equal to 7, and in this particular equation the variables are t1, t2, t3, and those t1, t2, t3, uh, are under the correct conditions. ये एकदम करेक्ट कंडीशन के अंडर हमारे t1, t2, t3 हैं। मतलब इस इक्वेशन को सॉल्व करने का मतलब इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, एक्स वाई जेड वाली इक्वेशन को ये 1 वाली कंडीशन के साथ में सॉल्व करो या फिर T one, T two, T three वाली इक्वेशन को 0 वाली कंडीशन के साथ में सॉल्व करो, दोनों से आपका यहाँ पे आंसर तो सेम ही निकल कर आएगा। लेकिन वहाँ पर हमें partition method अप्लाई करते आती है, इसलिए हम ये स्टेप करके partition method वाले, अ, फंडे को अब अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो हमारे पास में अब यहाँ पे कंक्लूजन क्या है, हमारे पास में कंक्लूजन है कि यहाँ पे इसका मतलब हमारे पास में 7 मैंगोज हैं और क्योंकि 3 लोगों में डिवाइड करना है इसलिए हमारे पास में 2 पार्टीशन हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा नाइन सी टू। ठीक है, अभी भी आपको अगर यहाँ पे वो लिखना है तो आप डेफिनेटली लिख सकते हो, where we will write 9 factorial upon 7 factorial 2 factorial and then we can write it as nine C two. Yes, point समझ में आ गया?
ऑलराइट, बहुत ही बढ़िया बात है। तो हमें अगर ये पर्टिकुलर आइडिया भी क्लियर हो गया है तो अब हम शायद इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यार इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, है ना, क्योंकि यहां पे बहुत अजीब अजीब सी चीजें लिखी हुई हैं, हम इसको प्रैक्टिकली उतने अच्छे से इमेजिन नहीं कर सकते हैं जितने अच्छे से हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में इमेजिन कर पा रहे थे। इस क्वेश्चन का आंसर तो नाइन सी टू हमने ऐसे ओरली बता दिया था, ठीक है, क्योंकि हमने क्या बोला यार एक एक इनको पहले ही दे दो, एक एक पहले दे दो, है ना, फिर बाद में जो इक्वेशन बनेगी उसको सॉल्व कर लेना। तो इक्वेशन हमारे दिमाग में यही बनी थी, हमने इसको सॉल्व करके नाइन सी टू आंसर निकाल लिया था, ठीक है। लेकिन ये प्रैक्टिकली क्योंकि मैच कर रहा था हमारे थिंकिंग के साथ में, इसलिए हम वहां पे विदाउट सब्स्टिट्यूशन भी सोच पा रहे थे। लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस में it is always better to do the substitution and get our variables under the condition greater than और इक्वल टू जीरो। यहां पर आपको फिर से वही इक्वेशन सॉल्व करनी है, लेकिन आपके वेरिएबल्स पे कंडीशन चेंज हो गई, ठीक है। Alright, the number of integral solutions of the equation x plus y plus z is equal to 10 satisfying the condition x is greater than minus 1, y is greater than or equal to minus 1 and z is greater than or equal to 2. अगर ये कंडीशन के साथ में अब मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करना चाहता हूं तो ऑब्वियसली यहां पर x का वैल्यू अगर ग्रेटर देन माइनस वन है, y का वैल्यू अगर माइनस वन भी हो सकता है, तो भाई आप partition method से कभी नेगेटिव आंसर जनरेट करने की सोच भी सकते हो क्या? नहीं, लीस्ट टू लीस्ट क्या होगा, जीरो आंसर जनरेट करके देगा कि भाई दोनों पार्टीशन एक साथ आ गए, या फिर पार्टीशन बिल्कुल स्टार्टिंग में आ गया, या फिर पार्टीशन बिल्कुल एंड में आ गया, ठीक है। लेकिन नेगेटिव आंसर कैसे जनरेट कर सकता है? partition method में नेगेटिव आंसर्स हमारे पास में नहीं आ सकते हैं, ठीक है। तो हम यहां पे फिर से कंडीशन की वजह से परेशान हो रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि x plus y plus z equal to ten जैसे क्वेश्चंस को हम partition method से टैकल कर सकते हैं। तो हम यहां पे थोड़ी सी और जो है दिमाग लगाएंगे, हम बोलेंगे यार अभी अभी हमने जो है सब्स्टिट्यूशन वाला आइडिया जनरेट किया है। सब्स्टिट्यूशन वाले आइडिया में लेकिन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने नोटिस किया होगा कि ग्रेटर देन और इक्वल टू का साइन होता है उसके अंदर, ग्रेटर देन और इक्वल टू का साइन होता है। तो यहां पे ग्रेटर देन और इक्वल टू जो है y और z में तो दिख रहे हैं लेकिन x में दिख नहीं रहे। तो सबसे पहले तो आपने सोचना चाहिए कि अगर x ग्रेटर देन माइनस वन आपकी वेरिएबल के ऊपर कंडीशन है तो ग्रेटर देन इक्वल टू के सिनेरियो में वो कैसा दिखाई देगा? अगर आपकी x की वैल्यू इंटीग्रल भी होनी चाहिए और माइनस वन से बड़ी होनी चाहिए, तो मतलब जीरो या जीरो से बड़ी होनी चाहिए, ऐसा बोल सकता हूं ना मैं उसको, क्योंकि माइनस वन से बड़ा क्या होगा, जीरो ही होगा, ठीक है। तो अगर मैं इक्वालिटी के फॉर्मेट में लिखना चाहूं तो भाई ये लिख रहा है बेसिकली कि x should be greater than और इक्वल टू जीरो, तो ये तो ऑलरेडी अच्छा है, x greater than और इक्वल टू जीरो तो ऑलरेडी अच्छा है, इसको क्या सब्स्टिट्यूट करूंगा, ये मुझे सब्स्टिट्यूट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास में, y, y है हमारे पास में ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस वन। अब यहां पे फिर से हम सब्स्टिट्यूशन कैसे सोचेंगे, हमें बोलेंगे y को क्या कर दो, minus one plus T one कर दो, जहां पर आपका जो टी वन है वो कैसा है, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है। तो अगर मैं जीरो या जीरो से बड़ी वैल्यू इसके अंदर डालूंगा तो माइनस वन या माइनस वन से बड़ी वैल्यू ही y को मिलेगी ना, और क्या वही होना चाहिए था? क्या माइनस वन या माइनस वन से बड़ी वैल्यू ही y को मिलनी चाहिए थी? Yes. So this substitution is correct, this condition is also correct. अगर मैं यही सेम चीज z के लिए नोटिस करता हूं, z should be greater than और इक्वल टू टू, तो मेरे पास में यहां पे z के ऊपर जो है आंसर क्या निकल कर आता है, z is equal to two plus T two.
Z is equal to two plus T two में यहाँ पे एक इक्वेशन सोच पा रहा हूं जहां पर आपका टी टू का वैल्यू कैसा होना चाहिए, टी टू का वैल्यू आपका ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। ओके, अच्छा, अगर आपका टी टू का वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है और टी वन का वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है और एक्स ऑलरेडी आपका ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो है, तो क्या ये कंडीशन ऑलरेडी अब हमारे लिए सेटिस्फैक्टरी कंडीशन है? क्या अगर ये वेरिएबल्स अब मुझे अपनी इक्वेशन में दिखाई देंगे तो मैं यहां पे partition method सेफली अप्लाई कर सकता हूं, क्योंकि partition method में जीरो आंसर हमारे जनरेट हो सकते हैं। ठीक है, ऑलराइट। सो अब करो यहां पे कोशिश, हमारे पास में, अ, जो नया इक्वेशन बनेगा, यूज इन इक्वेशन, अगर मैं अपने इक्वेशन में यूज करता हूं तो मेरे पास में क्या आता है, मेरे पास में देखो x के प्लेस में तो x लिख रहा हूं मैं, उसको मैंने सब्स्टिट्यूट किया ही नहीं है, y के प्लेस में minus one plus T two लिखना, टी वन लिखना चाह रहा हूं और z के प्लेस में टू प्लस टी टू लिखना चाह रहा हूं। इक्वलिटी में तो आपको टेन दिया हुआ है। तो यहां से हमारे पास में जो इक्वेशन आ रही है वो क्या है, x plus T one plus T two is equal to nine. तो यहां पे हमारे वेरिएबल्स चेंज हो गए, लेकिन हमें पता है कि इस पर्टिकुलर इक्वेशन के solutions under this condition is same as इस इक्वेशन के solution under these good conditions, under these good conditions. ठीक है, तो क्यों ना हम गुड कंडीशन वाली इक्वेशंस के थ्रू अपना आंसर कैलकुलेट करें। इसका आंसर क्या निकल कर आएगा आपका इलेवन सी टू, इसका आंसर निकल कर आएगा, क्योंकि आपके उसमें यहाँ पे अब नाइन मैंगोज हैं और आपको तीन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो मतलब दो पार्टीशंस, तो यहाँ पर टोटल कितना हो जाएगा nine plus two C two, मतलब ये हो जाएगा इलेवन सी टू। ठीक है, आप यहाँ पे फिर से एक बार करना चाह रहे हो कि टोटल आपके पास ऑब्जेक्ट्स कितने हो गए, तो नाइन आपके पास में मैंगोज हैं, दो आपके पास में पार्टीशंस हैं, और हम यहाँ पे फिर उनको अरेंज कर रहे हैं, तो eleven factorial upon nine factorial two factorial which can be written as eleven C two. Yes, point समझ में आ गया? Alright, great. So, uh, this is, uh, this is how we will tackle अगर हमारे पास में कोई ऐसा क्वेश्चन आता है जिसके अंदर, uh, जो है बड़ी अजीब अजीब सी अगर हमारे पास में वेरिएबल्स के ऊपर कंडीशन होती है तो, ठीक है। Alright, and this is also a very interesting problem, लेकिन इसके, इसको अब यहाँ पे थोड़ा ज्यादा ही एक्सटेंड हो रहा है lecture. Let us take it in tomorrow's DPP session. ठीक है, so let this be one of the questions जिसको हम डिस्कस करेंगे। यहां पर आप बोलोगे सर ये तो अभी एकदम से ऊपर से चला गया है ना, क्योंकि अभी तक तो हम इक्वेशन सॉल्विंग की बात कर रहे थे, अब यहाँ पे एकदम से इनइक्वालिटी आ गया है, है ना। लेकिन थोड़ा सोच के देखो, अभी जो हमने यहाँ पे वेरिएशंस करना सीखा है उसी में एक लेवल थोड़ा सा और आपको सोचना है। आपको इसका भी एक वेरिएशन मैं बताऊंगा जिसके थ्रू आप partition method का इस्तेमाल करके इसका आंसर बता सकते हो। ठीक है, very good problem but very easy at the same time. ठीक है, सो ये आपका होमवर्क क्वेश्चन रहेगा, है ना, जिसको हम अपने डीपीपी session में डिस्कस करेंगे। सो नोट दिस डाउन। आपका और एक क्वेश्चन रहेगा, इसको भी हम अपने कल के डीपीपी session में डिस्कस करेंगे। So note this also down and you have one more problem to do. So इसको भी आप नोटिस करें, है ना, और इसको भी सॉल्व करें। तीनों ही क्वेश्चंस के आंसर आप अगर निकाल पाते हैं then you can definitely mention those in the comment section, है ना। और आपके जो कल के डीपीपी सेशन के आंसर्स हैं उनमें से बहुत रैंडम आंसर्स आपको मुझे मिले हैं, ठीक है। तो कल के डीपीपी नंबर 6 के क्वेश्चंस अगर आप देखना चाह रहे हो तो एक बार जाके देखें सारे बच्चे, अगर किसी ने कल का डीपीपी सेशन देखा नहीं है तो। और उसका जो होमवर्क क्वेश्चन था उसको भी ट्राई करें, बहुत अच्छा क्वेश्चन था वो, ठीक है, जिसका सॉल्यूशन फिर से हम डिस्कस करने वाले हैं कल के डीपीपी सेशन में, ठीक है। So you already have 4 questions which I have shown to you, जिसका सॉल्यूशन हम डिस्कस करने वाले हैं कल। So let us meet tomorrow and clear all these doubts. आपके अगर आंसर्स आ चुके हैं तो बहुत ही बढ़िया बात है, आप यहाँ पे सॉल्यूशन और आंसर कंफर्म करने के लिए उस पर्टिकुलर लेक्चर को देख सकते हो, ठीक है। All right, and that's it, that's it. आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं। यहाँ पर हो सकता है कि आज सारे बच्चों को थोड़ा ज़्यादा जगना पड़ा, बट आई होप यहाँ पे सारे बच्चे ऑलरेडी अपनी रातों की नींद गवा चुके होंगे JEE की प्रिपरेशन में, तो ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है। सो मंडे ट्यूसडे वेंसडे को आपके थ्योरी लेक्चर्स और थर्सडे फ्राइडे सैटरडे के आपके प्रैक्टिस सेशंस जो चलते हैं वो यहाँ पे uh, बहुत अच्छे तरीके से हम चलाने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे अभी कुछ uh, प्रॉब्लम की वजह से मैंने यहाँ पे कुछ सेशंस नहीं लिए थे हेल्थ इश्यूज की वजह से, इसलिए यहाँ पर आज आपको थ्योरी सेशन देखने के लिए मिला है, ठीक है। I hope everybody is okay with it. I hope सारे बच्चों को पसंद आया होगा आज का सेशन और कुछ नया सीखने के लिए भी मिला होगा। अगर आप यहाँ पे मिस आउट कर रहे हैं लेक्चर्स को, या फिर आप जो है JEE live daily 1.0 के लेक्चर्स रिफर करना चाह रहे हैं, थोड़े से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, then you can definitely visit live daily dot M E slash J E. और अगर आप इनको भी देखते हो तो आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, क्योंकि वो भी हमने पढ़ाया था, ठीक है, वो भी हमने पढ़ाया था and that was also with a great great content, ठीक है। uh, लेकिन JEE live daily 2.0 में होगा क्या, JEE live daily 2.0 में आपके पास में बेसिकली दो कैटेगरीज हैं। आपके पास में uh, जो थ्योरी सेशन है उनके साथ साथ प्रैक्टिस सेशंस भी है, ठीक है। तो अगर आप दोनों को क्लब करते हो तो आपके पास में जो JEE live daily 2.0 के नोट्स बनेंगे, जो आपके यहाँ पे प्रैक्टिस सेशंस के साथ में क्वेश्चंस के डिस्कशंस आएंगे, वो डेफिनेटली सुपीरियर क्वालिटी के आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल पाएंगे, ठीक है। ऑलराइट, बट जो टॉपिक्स अभी यहाँ पे कवर नहीं हुए हैं उनके लिए आप no doubt JEE live daily 1.0 के लेक्चर्स देख सकते हैं। प्रैक्टिस अपने साइड से आप रेफरेंस बुक का इस्तेमाल करके कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको यहाँ पे इन एंड आउट सब कुछ चाहिए, आपको अगर यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशंस चाहिए, आपको लाइव क्लासेस चाहिए, इंटरेक्शन चाहिए, आपको पोल लीडर बोर्ड जैसे फीचर चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, आपको मल्टीपल एजुकेटर्स के कोर्सेज चाहिए, है ना, आपको मतलब सभी कुछ चाहिए, आपको यहाँ पे आ, बिल्कुल मतलब टॉपर ही बनना है, है ना, आ, आपको कोई भी यहाँ पे स्टोन अनटर्न नहीं छोड़ना है, आपको यहाँ पे ऑथर से भी पढ़ना है, आपको यहाँ पे JEE live daily की टीम से भी पढ़ना है, कोटा के एचओडी से भी पढ़ना है, आपको यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है। Unacademy सब्सक्रिप्शन बच्चों आज की डेट में सबसे अमेजिंग चीज़ है जिसके ऊपर आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। And that too I guess is quite low as compare to what you guys will have to pay अगर आप यहाँ पे अपने ऑफलाइन uh, जो है एनवायरनमेंट में जाते हो और वहाँ पे पढ़ाई करने की कोशिश करते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको बार बार बता रहा हूँ कि आपके जो ऑफलाइन एनवायरनमेंट में आपका सेटअप होता है उसके अंदर बैचेस का कल्चर है, है ना, और वहां पर आपको एक बार जो बैच अलॉट हो जाती है उसके अंदर जो एजुकेटर अलॉट हो जाता है, आपका लगभग पूरा JEE का तैयारी उन्हीं पांच छह एजुकेटर की मदद से होता है, ठीक है। And that is a very risky thing to do, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि उसी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में क्या और भी कोई दूसरे एजुकेटर्स हैं या थे जिनके थ्रू हमें ज़्यादा अच्छे से टॉपिक समझ में आ सकते थे, ठीक है। But everything is open on Unacademy subscription, that is the best thing about it, ठीक है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे सबसे अमेजिंग कंटेंट किसका है, आपको किसकी बातें समझ में आ रही है। कंटेंट तो सबका अमेजिंग है, ठीक है। दैट आई कैन गारंटी कि यहाँ पे जितने भी एजुकेटर्स हैं सब बहुत अमेजिंग हैं, क्योंकि सब अपने अपने फील्ड में महारत हासिल कर चुके हैं, सब एचओडीज रह चुके हैं, ठीक है। एंड, uh, यहाँ पे मेन पॉइंट ये आता है कि यार किसी बच्चे को किसी एक एजुकेटर की बात समझ में आती है, किसी बच्चे को दूसरे एजुकेटर की बात समझ में आती है। जो यहाँ पे एक फ्रीक्वेंसी का मैच होता है, जो यहाँ पे ट्यूनिंग सही बैठती है, वो यहाँ पे आपको ट्राई करने के लिए मिलता है। आप यहाँ पे जब भी Unacademy सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करेंगे, give it at least a week to explore. आप यहाँ पे एक्सप्लोर करो अच्छे से और देखो कि आपकी सबसे बेहतरीन ट्यूनिंग जो है किस एजुकेटर के साथ में बैठ रही है, किसका मटेरियल करके आपको जो है कॉन्फिडेंस फीलिंग आ रही है और uh, कहाँ से आपके अमेजिंग तरीके से डाउट सॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। So everything is happening, you just need to be more and more active towards the learning, है ना। यहाँ पर जो है बस बैठे नहीं रहना है। हम यहाँ पे अगर Unacademy सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर रहे हैं उसको बेस्ट पॉसिबल वे में हमारे लिए Uh, कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है उसके बारे में सोचना है, ठीक है। And I hope everybody is already participating in Unacademy Champions League. साथ ही साथ यहाँ पर आपको अब करना क्या होगा, Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करके प्लस सेक्शन में जाके अपने गोल को सब्सक्राइब करना है। और अगर आपको लगता है कि यहाँ पर uh, आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करूंगा कि जो दो साल का और एक साल का सब्सक्रिप्शन है वही यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल पड़ेगा। यहाँ पर आपकी जो प्रिपरेशन का टाइम ड्यूरेशन होता है, टाइम होता है, वो भी काफ़ी समय डिमांड करता है। तो यहाँ पे शॉर्ट आप सब्सक्रिप्शन ले तो सकते हो लेकिन उसका बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा आपको। वन मंथ का भी यहाँ पर सब्सक्रिप्शन वैसे अवेलेबल है, but that is more towards the end of your preparation. जैसे कि यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी वाले बच्चों का जस्ट अभी uh, जो है एग्जाम अभी हुआ था एडवांस का, तो उसके जस्ट एक महीने पहले कई सारे बच्चे यहाँ पे जो है वन मंथ का सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ाई कर रहे थे, ठीक है। But that was the right thing for them. हमारे लिए यहाँ पे ज़्यादा सही क्या होगा, क्योंकि हमें यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी वन या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में अब यहाँ पे पेपर देना है, then one year two year subscription is best for us. It is also the most affordable one अगर आप यहाँ पे मंथली उसका कॉस्ट देखते हो तो, ठीक है। एंड ये जो आपको लेकिन प्राइसेस दिख रही है, this is after you have use Sameer live code, तो आप इसको हमेशा इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपको तो टेन परसेंट डिस्काउंट मिल ही जाएगा। मुझे भी यहाँ पर पता चलेगा कि कितने ऐसे बच्चे हैं जो फर्दर मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट डेवलप कर रहे हैं धीरे धीरे और ऑलरेडी Unacademy JEE पे मेरे स्टूडेंट रह चुके हैं, ठीक है। एंड uh, तो बच्चे यहाँ पे बेसिकली क्या करते हैं, यहाँ पर फिर मटेरियल डाउनलोड करते हैं, सॉल्व करते हैं, डाउट पूछते हैं, ठीक है। सो वहाँ पे अच्छा इंटरेक्शन हो जाता है बच्चों के साथ में। आप भी उनमें से एक बन सकते हैं समीर लाइव कोड यूज करके आप uh, अगर सब्सक्रिप्शन को ज्वाइन कर रहे हैं तो। ऑलराइट, चलो तो आज के session में इतना ही रखते हैं। And one bit of information about iconic subscription. Iconic subscription भी एक बहुत अच्छा अब इनिशिएटिव Unacademy ने स्टार्ट किया है। uh, यहाँ पर ऑब्वियसली क्योंकि आपको एक अमेजिंग पर्सनल कोच मिलेगा अपने पढ़ाई को आगे बढ़ाने के लिए, एक सही डायरेक्शन देने के लिए, इसलिए इसको, इसको लेने के लिए आपको फर्दर एडिशनल कॉस्ट पे करनी पड़ेगी, which will be higher than this price, no doubt, ठीक है। क्योंकि एक पर्सनल बंदा आपके पास में रहेगा और वो आपको गाइड करते रहेगा हर पॉइंट पे।
But this is worth trying, क्योंकि यहाँ पर आपका प्रिपरेशन uh, कितना भी सॉलिड हो, अगर आपकी डायरेक्शन थोड़ी भी गड़बड़ है तो यहाँ पे जो है रिजल्ट उतने अच्छे नहीं निकल पाते। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर हम यहाँ पे पढ़ाई तो पूरी कर रहे हैं, हमें क्लास में सब समझ में आता है, घर पे रेफरेंस बुक सॉल्व करते हैं तो भी जो है हमारे क्वेश्चंस बन जाते हैं, लेकिन समहाउ एग्जाम में नंबर नहीं आ रहे हैं, ठीक है। So that is a very big pain point for students. तो यहाँ पे अगर उसका एनालिसिस कोई करके देगा आपको, आपके साथ में बैठ के अगर कोई प्लानिंग क्रिएट करके देगा, then that has a value in itself. अगर आपको लगता है कि वही प्रॉब्लम आपके साथ में, then you can go for iconic subscription also, ठीक है। और बस आज के session में इतना ही रखते हैं। अगर आपको session अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और शेयर करें दोस्तों के साथ में, ताकि वो भी यहाँ पर आना स्टार्ट करें, पढ़ाई स्टार्ट करें, क्योंकि आपका JEE का जो है पेपर अब ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है। ऑलराइट, चलो, तो आप अगर नए हो, कोई बच्चा यहाँ पर पूछ रहा था कि आ, सर आपका यहाँ पे पढ़ाने का टाइम क्या होता है वगैरह, ठीक है। आप अगर नए हैं तो सबसे पहले तो बेटा सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, लाल वाला बटन प्रेस करो और बेल आइकन भी प्रेस करो, ताकि यहाँ पर होने वाले जो भी सेशंस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सही टाइम पे मिल जाए, ठीक है। ऑलराइट, चलो आज के session में इतना ही रखते हैं and take care, good night. कल यहाँ पे आपका जो session होने वाला है उसके अंदर हम अब फिर से questions करेंगे। कल मतलब आपका फिर से डीपीपी session होगा ऑन सैटरडे, ठीक है। Take care, bye bye.